Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. तो यहाँ पर आई थिंक अब मैं लाइव हो गया हूँ। थोड़ा सा इश्यू आ गया था जिससे कि मैं दो तीन मिनट आई थिंक लेट हूँ। सो जिसे जिसे आना है फटाफट से आते जाओ एंड हम यहाँ पर फिर सेशन को जो है शुरू कर रहे होंगे, ठीक है। जिसे जिसे आप, और आप लोगों को भी शेयर करना है तो शेयर वगैरह कर दो, ठीक है, कर दो, ठीक है। और फिर हम इस सेशन को जो है शुरू कर रहे होंगे। ऑलराइट, मेरी वॉइस वगैरह सबको आ रही है क्या? सब कुछ क्लियर है? एक बार मुझे थम्स अप वगैरह कर देना जो भी चीज़ें हैं, ठीक है। Hello Buffy, okay, okay so I think अब मैं लाइव हो चुका हूँ, है ना। एक बार अगर मैं दिख रहा हूँ, सारी की सारी चीज़ें ठीक ठाक हो गई हैं तो मुझे आप थम्स अप वगैरह भी कर दो यहाँ पे, ठीक है। आई थिंक अब लाइव हो ही गया है, है ना। Wait a second, let me check it. चलो खैर, क्लास जो है आई थिंक लाइव हो गई है। अगर आपको कुछ वॉल्यूम वगैरह का इश्यू आता है तो अपना इश्यू फिर वो बीच में बताना, ठीक है। चलो अब मैं इसको सेशन को अपने शुरू करता हूँ। यहाँ पर ये आपका SSC CHSL 2019-20 का ये आपका क्रैश कोर्स है बेसिकली, जिसमें कि हम जो 30 डेज़ का आपका क्रैश कोर्स चलेगा, जिसमें हम क्या करेंगे, आपके जो SSC CHSL में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं उन सारे के सारे हम करंट अफेयर्स को यहाँ पर कवर कर रहे होंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं फिर अपने यहाँ पे आज के क्वेश्चंस को, और हमें आज कम से कम 80 से लेकर के 100 क्वेश्चंस तो बहुत ही अच्छे से कर लेने होंगे, तभी हमारी चीज़ें जो है वो अच्छे से रन कर पाएंगी, है ना। क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर हमें कवर करनी है। आपका लमसम अक्टूबर से लेकर के मुझे जुलाई तक का सारी की सारी चीज़ें कम करानी है, ठीक है ना। तो अपने पास टाइम है कम और चीज़ें अपने हमें क्या है यहाँ पर बहुत ज़्यादा कवर करनी है, है ना। तो टाइम थोड़ा सा लग सकता है, इसलिए आपको क्या करना है, बिल्कुल शेयर करके आ जाओ और इसको ना बहुत अच्छे से मैं क्लास में बताता हूँ, सारी की सारी चीज़ों को यहीं के यहीं निपटाना है, ठीक है ना, फिर बाद में टाइम नहीं मिलेगा। ओके do fast, okay चलो खैर, शेयर वगैरह करना है तो कर दो, ठीक है। फिर मैं इस सेशन को जो है और भी बच्चे आने हैं ना तो वो सब आ जाते हैं एक बार, तो क्या है आ, हटाता हूँ, ठीक है ना। चलिए खैर, आपके कमेंट्स अब मैं देखता जाऊँगा बीच बीच में, ठीक है ना। चलो अब सेशन को हम यहाँ पर शुरू करते हैं। अपने सामने यहाँ पर आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, ये रहा आपके सामने। Who was appointed as prime minister of Iraq? Iraq के प्राइम मिनिस्टर कौन यहाँ पर अपॉइंट किए गए हैं? फटाफट से यहाँ पर आंसर देना शुरू करो, और यहाँ पर आंसर देने में लेट मत करना, मैं चीज़ों को बहुत ही जल्दी जल्दी जो है आगे लेके जाऊँगा, क्योंकि अपने पास आज टाइम है नहीं ज़्यादा, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हमें यहाँ पर करने हैं। ओके, आंसर्स आने शुरू हुए हैं। बफी का आंसर आया है 2। ओके चलो खैर, यहाँ पर मैं बताता हूँ, यहाँ पर जो प्राइम मिनिस्टर है इराक के, वो आपके निबाह अल्लवी नहीं है, अल्लवी हैं लेकिन ये निबाह अल्लवी नहीं है, ये ध्यान रखना। हो सकता है कि आपको कंफ्यूज कर दिया जाए एग्जाम में भी, एग्जामिनर आपके साथ इस तरीके से खेल जाए, है ना। Image is obscure sir, okay अब क्लियर है क्या? क्लियर है क्या अभी?
सारी चीज़ें ठीक है ना, वॉल्यूम वगैरह सारी चीज़ें क्लियर हैं? ओके, आंसर आया है बफी का वन, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वन यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। मोहम्मद अल्लवी जो है वो अपॉइंट किए गए हैं प्राइम मिनिस्टर इराक के। और अगर अब इराक की बात आपकी करंट अफेयर में आ जाती है तो इराक की आपको प्रेसिडेंट का नाम भी पता होना चाहिए, ठीक है ना। किसका नाम पता होना चाहिए, इराक के जो प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट का नाम है बरहम सालेह। क्या है इनका प्रेसिडेंट का नाम, बरहम सालेह। क्लियर है, तो ये ध्यान रखना। ओके यस यस ठीक है। अब यहाँ पर आपके क्या है, बरहम सालेह, इसको देखना, ये क्वेश्चन भी आपका आ सकता है। और अगर मैं इराक की बात करूँ, इराक की जो करेंसी होती है, इराक की करेंसी होती है भाई, इराक की करेंसी होती है आपकी दीनार, ठीक है ना। क्या होती है, दीनार आपकी इसकी करेंसी होती है। और अगर मैं इराक की इराक की कैपिटल कौन सी है, इराक की कैपिटल है Baghdad. Sir I sent a message, you didn't reply me. आपने कहाँ पे मैसेज सेंड किया है? ओके, ये देखो आ, क्या है यहाँ की कैपिटल बगदाद है, ठीक है ना। क्या है, बगदाद, क्लियर है। अब ये जो है आपको ध्यान रखना है इराक के बारे में सारी की सारी चीज़ें। मैं अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, यहाँ पर अपने सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। टेलीग्राम, ओके, आपने कहाँ पर किया है, ग्रुप में किया है या फिर मुझे मैसेज किया है अलग से, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर क्या है, who has been appointed as chairman of the C B C B I T C, ठीक है ना। यहाँ पर जो आपके चेयरमैन है central board of income tax and customs, अगर आपको पता होगा। ओके, यहाँ पर आपका आंसर भी आ गया है एम अजीत कुमार, ठीक है। और किसी का ओके, सो देखो यहाँ पर आपका जो इनकम टैक्स के अभी रिसेंटली चेयरमैन अपॉइंट किए गए हैं वो कौन किए गए हैं, अजीत कुमार, बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पर आपका M Ajit Kumar right answer हो जाएगा। और ये क्या है आपका यूनियन बजट से दो दिन पहले अपॉइंटमेंट इनका हुआ है, ठीक है, मतलब जब आपका यूनियन बजट आपका प्रेजेंट होना था, क्लियर है। खैर ये आपका बस इतनी सी चीज़ें इसमें याद रखनी है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, world wetland day was observed on which date. World wetland day आपका कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया गया है, आ, बताइए। वर्ल्ड वेटलैंड वेटलैंड डे आपका कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? फरवरी four two three one, one two three four में से कौन सी डेट को आपका वर्ल्ड वेटलैंड डे ऑब्जर्व किया जाता है? आ, आप लोगों ने मैसेज किया है तो वो मैंने आ, देखा नहीं होगा, जब मैं अभी आ, देखूंगा तब मैं आपको करता हूँ, ठीक है। इसे देखिए यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, टू। ओके, फरवरी टू यहाँ पर जो है अपना आंसर आ रहा है। खैर यहाँ पर देखते हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा अपना फरवरी टू ट्वेंटी ट्वेंटी, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। और अगर मैं आपसे बात करता हूँ ये जो वर्ल्ड वेटलैंड डे है ये आपका क्यों मनाया जाता है, ठीक है ना। एक तो इसकी हमें क्या करना होगा, थीम पता होनी चाहिए, और ये मनाया क्यों जाता है ये भी आपका इंपॉर्टेंट बात आ जाती है, ठीक है ना। तो ये मनाया, इस बार की जो थीम थी वो पहले आप नोट डाउन कर लो, वेटलैंड्स एंड बायोडाइवर्सिटी। क्या थी इस बार की theme, wetlands and biodiversity, clear है। ये है आपकी इस बार की थीम। एंड अगर मैं आपसे बात करूं ये क्यों मनाया जाता है, तो आपका एक कन्वेंशन हुआ है कि कन्वेंशन हुआ था ये आपका 1997 में, ठीक है ना। 1997 में एक कन्वेंशन हुआ था जिसमें कि क्या हुआ, आ, जो रामसर है, रामसर आपका कहाँ पर है, ये रामसर में आपकी एक ये आप मुझे जरा एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ ये रामसर आपका है किस जगह, ठीक है ना। रामसर जो एक प्लेस है वो कौन से, अ, ने-, अ, कंट्री के अंदर आता है, ठीक है। तो रामसर के अंदर क्या हुआ, एक इवेंट किया गया जिसके अंदर क्या बताया गया कि हमें कई सारे वो जो वेटलैंड्स हैं, वेटलैंड्स के लाइवलीहुड है, हमें उन्हें बचाना पड़ेगा। और उसको लेकर के एक मीटिंग होती है आपकी सेकेंड ऑफ फेब को, ठीक है ना। कब होती है? सेकेंड ऑफ फेब 1997 को। और उसको ही हम याद करने के लिए या फिर उसको सेलिब्रेट करने के लिए हम यहाँ पर जो है एवरी, अ, सेकेंड ऑफ फेब को यहाँ पर कॉन्फ्रेंस कर रहे होते हैं। फिर उसको हमने नाम दे दिया वर्ल्ड वेटलैंड डे। क्लियर है, ध्यान रहेगा हमेशा। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर अपने सामने। Uh, which is the world's largest, uh, what you said about Ramsar, translate me. Okay, uh, Ramsar, uh, okay, यहाँ पर आपको क्या ध्यान देना है कि रामसर जो आपका एक प्लेस है, Ramsar is a place where the first meeting of the Ramsar convention was held, and in that meeting it was discussed that the we have to save wetlands to, uh, we have to save wetlands to just, uh, uh, preserve the biodiversity of the various people living in the various, uh, wetlands of the world. So we celebrate this, uh, we celebrate this event of meeting on 2nd of February 1997. Okay, got it? So here we have third question, which is, uh, which is the world's largest solar so, uh, telescope that recently captured its first image of the sun? Option A is Gran Telescopio Canarias, Hobby Eberly Telescope, Gregor, uh, TD Observatory, या फिर Daniel K Inouye Solar Telescope. Okay, welcome. यहाँ पर आप बताएं भाई फटाफट से इसका आंसर क्या होगा। Option A B C D. Okay, don't know, कोई बात नहीं। यहाँ पर देखो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, अ, और किसी का कोई आंसर है तो बता दो। चलो खैर किसी का नहीं आ रहा है आंसर। देखो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी के I S T, ठीक है ना। डी के, अगर मैं इसके शॉर्ट फॉर्म की बात करूं तो इसको मैं क्या बोल दूंगा, डी के, ये आपका डी लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो डी के I S T क्या होता है आपका, डैनियल के इनोई, इनोई सोलर टेलीस्कोप, ठीक है ना। ये आपका पहला टेलीस्कोप बना है जिसने आपकी सबसे पहली इमेजेस निकाली हैं, आ, सोलर स्कोप से, ठीक है ना। ये आपका सबसे बड़ा जो है ट्वाइस, ये जो है आपका इससे पहले जो सोलर स्कोप था ना, ये उसका डबल साइज का है, ठीक है ना। क्या है उसका डबल साइज का, और ये पूरे के पूरे सरफेस ऑफ the सन को पूरा कवर कर लेता है और ये बहुत ही अच्छे से उसकी इमेज दिखा रहा होता है, ठीक है। तो आपको बस ये ध्यान रखना है, इसमें आपका इस क्वेश्चन जो बनेगा वो बस यही बनेगा कि जो सबसे बड़ा, बड़ा आपका सोलर टेलीस्कोप है वो कौन सा है, डी के I S T. ध्यान रहेगा हमेशा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला question, who has been appointed as India's high commissioner to Canada. Canada के लिए इंडिया की तरफ से जो हाई कमिश्नर है वो कौन अभी अपॉइंट किए गए हैं? ऑप्शन ए है रुचिरा काम, ऑप्शन बी है जनेश can, and सी है आपका सौरभ कुमार, डी है अजय बिसारिया। फटाफट से बताओ यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। अम, फटाफट से आंसर दो यहाँ पे, अगर नहीं आता है तो वैसा बता दो। ओके, यहाँ पर, अ, अ, डी आया है अजय बिसारिया, ठीक है। ओके, तो वेरी गुड, अ, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अजय बिसारिया यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। इन्हें हाई कमिश्नर जो है कनाडा का अपॉइंट किया गया है। और अगर मैं आपसे बात करूं कि ये पोस्टिंग आपकी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि अभी आपको पता होगा रिसेंटली जो इंडिया है वो अमेरिकन कंट्रीज़ के साथ में अपने टाइज को बहुत ही ज़्यादा मतलब मजबूत करने की कोशिश में है।
एंड इससे पहले जो बिसारिया जी हैं, ये बिसारिया अपने इससे पहले इंडिया के हाई कमिश्नर थे पाकिस्तान में, ठीक है। तो इसलिए ये दो तीन बातें हैं जिससे कि ये क्वेश्चन आपका थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। एंड अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं। सामने अगला question, who has been appointed India's new high commissioner to Sri Lanka? Sri Lanka के लिए जो नए हाई कमिश्नर है वो कौन है? गौतम बम्बावले, संजय सुधीर, गोपाल वागले, राहुल छाबरा। बताओ फटाफट से यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या होगा, option A B C D में से। ओके, सो अभी भी किसी का आंसर नहीं आया। ओके, सी आंसर यहाँ पर हमारे पास आया है। चलिए वरुण का आंसर आ गया है C, very good, what you told about Pakistan. Okay, so previously Ajay was the High Commissioner to Pakistan before he was uh, appointed as the High Commissioner to Canada. Got it? Now, if we talk about uh, India's High Commissioner to the Sri Lanka, he is Gopal Wagle. ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन नंबर सी है बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर वरुण ने भी यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट आंसर दे दिया है। तो इनको क्या है, आ, जो आपके गोपाल वागले हैं इनको श्रीलंका का अपॉइंट किया गया एम्बेसडर, ठीक है ना। तो आपके जो भी नेबरिंग कंट्रीज होते हैं उनके बारे में हमें ये सारी की सारी बातें पता होना चाहिए। क्लियर है? चलिए, और हाँ, ये जो अभी जो, पीएमओ में जॉइंट सेक्रेटरी की भी पोजीशन पर है, ठीक है ना। पीएमओ में ये जॉइंट सेक्रेटरी की पोजीशन पर भी काम कर रहे हैं। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये वाला अगला क्वेश्चन है, India's biggest rural technical festival titled Antah Pragya 2020 has been started in which state? India का सबसे बड़ा रूरल टेक्निकल फेस्टिवल जिसका नाम है अंतः प्रज्ञा 2020, वो कौन से स्टेट में आपका ऑर्गेनाइज किया गया है या फिर आपका यहाँ पर स्टार्ट किया गया है? बताएं फटाफट से, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर आया है ए, ओके। और किसी का कोई आंसर भाई? आ, तो ए आंसर आपका, ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर नहीं है, तो ये ध्यान रखना है। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तेलंगाना। तेलंगाना में जो इंडिया का सबसे बड़ा रूरल टेक्निकल फेस्टिवल है, आ, नहीं वरुण, एमपी में भी नहीं स्टार्ट किया गया है, ध्यान रखना ये आपका तेलंगाना में स्टार्ट किया गया है, ठीक है ना। क्लियर है। और ये जो है आपका सबसे बड़ा अभी तक का बिगेस्ट फेस्टिवल है, तो इसका नाम भी ध्यान रखना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये जो है कहीं ना कहीं आपका जो आपके रूरल, जैसे रूरल एरियाज हैं उनको डेवलप करने के लिए फेस्टिवल इस टाइप के ऑर्गेनाइज किए जाते हैं, जिससे कि उनको उनके घर में क्या किया जा सके, ऑटोमेटिक स्विच वाटर का लाया जा सके, होममेड इलेक्ट्रिसिटी लाई जा सके, है ना। ये सारी की सारी जो बेसिक चीज़ें होती हैं, ठीक है। बस ये ध्यान रखना कि इसका नाम क्या है और ये कहाँ पर आपका ऑर्गेनाइज किया गया है। Now coming to the next question, we have eighty first national table tennis championship was organised in which city? जो एटी फर्स्ट टेबल टेनिस चैंपियनशिप है वो कौन सी सिटी में ऑर्गेनाइज की गई है? फटाफट से आंसर दो, अभी आज हमें बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं क्योंकि कल की क्लास आपकी मिस हो गई थी। तो बताओ भाई फटाफट से क्या आंसर होगा यहाँ पे। हैदराबाद, मोहाली, न्यू दिल्ली, भुवनेश्वर। किसी का आंसर नहीं आया अभी तक।
ओके, वरुण का आंसर आया है, एनडी नो आइडिया। ओके चलो खैर कोई बात नहीं, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद, जो कि अगेन आपका तेलंगाना में ही है, ठीक है। तो ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज की गई है? तेलंगाना के हैदराबाद में इनको ऑर्गेनाइज किया गया है। और खैर ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसको थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है ना। अभी हम इसके जो विनर्स हैं उनकी बात करेंगे आने, आगे आने वाले क्वेश्चंस में, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये जो आपकी अलग क्रिकेट को छोड़ करके जो और चैंपियनशिप है उनको हमें देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ फरवरी में, बताएँ फटाफट से, जल्दी जल्दी करो। वर्ल्ड कैंसर डे आपका कौन से दिन मनाया जाता है? बफी का आंसर आया है सी, ओके। सो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा, हम्म, और किसी का भी आंसर है तो बताओ। चलो खैर, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑफ फेब, ठीक है ना। फोर्थ ऑफ फेब को जो है वर्ल्ड कैंसर डे मनाया जाता है। और अगर मैं इसकी बात करूँ जो वर्ल्ड कैंसर डे है वो वो जो है वो कौन इसको लीड करता है, तो ये करता है आपका यू आई सी सी, ठीक है ना। कौन करता है यू आई सी सी? इसका मैं फुल फॉर्म बोलूँ तो union for international cancer control, ठीक है ना। क्या है? Union for, uh, international cancer control. और ये जो है आपका सपोर्ट करता है जो आपके गोल्स आए हैं वर्ल्ड कैंसर डिक्लेरेशन के, ठीक है ना। वर्ल्ड कैंसर डिक्लेरेशन जो आपका डब्ल्यू सी डी है, ये आपका ट्वेंटी टू थाउजेंड एट में, टू थाउजेंड एट में इन्होंने क्या किया, कुछ गोल्स दिए कैंसर को हटाने के लिए, उसके रेडिकेशन के लिए। तो उसके अकॉर्डिंगली क्या था, यू आई सी सी उसको सपोर्ट करता है और वर्ल्ड कैंसर डे मनाता है अपना फोर्थ ऑफ फरवरी को हर ईयर, ठीक है ना। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, which of the following won the best film, best film not in the English language award at the BAFTA award. BAFTA awards में not in the English language, ठीक है ना, ये जो आपकी मूवी है वो इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं है, इस कैटेगरी के अंदर आपकी कौन सी मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है इन बाफ्टाज? तो वरुण का आंसर आया है बी, बफी का ए आया है, ठीक है। तो 1917 जो है यहाँ पर आपका आंसर आ रहा है। चलिए खैर देखते हैं, और किसी का कोई आंसर है तो फटाफट से देते जाओ, ठीक है ना। हम्म, चलिए खैर यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखो 1970 तो आपका इंग्लिश लैंग्वेज में ही थी ये वाली मूवी, मैं आपसे बात कर रहा हूँ not in the English language. Okay खैर यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैरासाइट यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। पैरासाइट मूवी को not in the English language best movie का यहाँ पर अवार्ड मिला है in the category of BAFTA awards, ठीक है ना। तो इसको ध्यान रखना। और हाँ, पैरासाइट को एक और अवार्ड मिला है, कौन सा मिला है इसको? ऑस्कर भी मिला है, ठीक है ना, जिसको हम नेशनल, जिसको हम एकेडमी अवार्ड्स भी बोल रहे होते हैं, तो इसको ऑस्कर भी मिला हुआ है पैरासाइट को, ठीक है। ध्यान रखना इसको, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मूवी और बढ़िया है, बहुत ही ज़बरदस्त मूवी है ये, अगर आप इसे देखना चाहो देख सकते हो। खैर ये आपके सामने अगला question, who won the woman single title in the ITF women's tennis tournament? बताओ किसने वुमन का सिंगल टाइटल जीता है आईटीएफ वुमन टेनिस टूर्नामेंट में? आईटीएफ की बात करूं तो आईटीएफ होता है आपका, किसी का आंसर आया क्या? बफी का A B, okay B answer यहाँ पर आया हुआ है, और कोई आंसर?
Um, चलिए खैर यहाँ पर, अ, बी आंसर जो है बिल्कुल करेक्ट है। अंकिता रैना, अंकिता रैना को जो है वो अवार्ड, अ, इन्होंने वुमन का जो सिंगल टाइटल है I T F women's tennis tournament का वो इन्होंने जीत लिया है। और ये टूर्नामेंट आपका कहाँ पे हुआ है, तो ये थाईलैंड में हुआ है, ठीक है ना। ये भी ध्यान रखना कहाँ पर हुआ है, ये आपका थाईलैंड में ही आपका टूर्नामेंट हुआ है। और इससे पहले क्या है, अंकिता ने डबल्स टाइटल भी जीता हुआ है नीदरलैंड में, ठीक है ना। और कुछ खास है नहीं इसके इस क्वेश्चन में, अगले क्वेश्चन पर मूव ऑन करते हैं। ये रहा आपके सामने, what is the theme of world cancer day. अच्छा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन, वर्ल्ड कैंसर डे में आपकी कौन सी थीम रही है? वरुण का आंसर बी आई थिंक पिछले वाले क्वेश्चन के लिए आया है, वेरी गुड। अब बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, theme of the world cancer day. World cancer day की थीम क्या है, फटाफट से बताओ, ये तो पता होना चाहिए सभी को। I am and I will debunk the myths, we can I can not beyond us. क्या आंसर यहाँ पर आपका होना चाहिए? I need this class in bilingual please kind request. Okay okay, कुछ, अ, करते हैं आपको जो को, अगर कहीं डाउट होता है तो वहाँ पर आप बता देना, वहाँ पर मैं आपको, अ, पर्टिकुलर इंग्लिश में भी एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। वरुण का आंसर आया है ए, ओके ठीक है, ए आंसर यहाँ पर आ रहा है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका जो थीम है वो क्या हो जाएगी, I am and I will, ठीक है ना। ये आपकी थीम रही है जो आपका वर्ल्ड कैंसर डे है, ठीक है। और कब मनाया जाता है ये आपको पता ही है, फोर्थ फरवरी को ये आपका मनाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, who is the director general of UNESCO. UNESCO के डायरेक्टर जनरल का नाम क्या है? ऑप्शन ए है आपके सामने Henrietta H Fore, Antonio Guterres B, C है आपका ऑड्रे अजोले, then Achim Steiner. बताएं भाई फटाफट से, चलो भाई जल्दी से आंसर दे दो। चलो खैर किसी का आंसर अभी तक आया नहीं है, मैं इसको एक्सप्लेन ही कर देता हूँ, ठीक है ना। वरुण का आंसर आया है ए और सी, ठीक है, बफी का सी, वरुण का ए। चलो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा ये होगा आपका, अ, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑड्रे अजूले। तो ऑड्रे अजूले जो है वो यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल हैं। और ये हम इनका नाम क्यों यहाँ पर देख रहे हैं ध्यान से, क्योंकि इन्होंने क्या किया, एक विजिट करी है इंडिया की फोर्थ से ले, अ, फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स फरवरी की, ठीक है ना। ये तीन दिन की विजिट पर आए थे इंडिया की, ये इसलिए हमारा थोड़ा सा, अ, इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। यूनेस्को पेरिस में है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अच्छा ये और बताओ यूनेस्को की इंडिया में कितनी, अ, जो है वर्ल्ड हेरिटेज, अ, इंडिया में कितनी हेरिटेज साइट्स हैं, बताओ जरा फटाफट से, यूनेस्को की इंडिया में कितनी हेरिटेज साइट्स हैं। और इसके अलावा एक क्वेश्चन और बताओ, यूनेस्को की मेंबर कंट्रीज़ कितनी हैं, यूनेस्को की मेंबर कंट्रीज़ का कितनी है, ये नंबर भी बताओ। ओके, अभिषेक का आंसर आया है eight thirty eight, very good, शाबाश। अब ये और बता दो यूनेस्को में कितनी कंट्रीज़ पार्टिसिपेट करती हैं टोटल ओवरऑल, यूनेस्को की इतनी मेंबर कंट्रीज़ हैं। शशांक का आंसर थ्री आया है, थ्री क्या है, हाँ ठीक है, ऑड्रे अजूले आपका बढ़िया, वेरी गुड। अ, बफी का वन थर्टी टू, अरे वन थर्टी टू कंट्रीज़ नहीं है, देखो, अ, मैम ने बताया था, अच्छा ओके, कितना बताया था बताओ फटाफट से, फिर याद होना चाहिए फिर तो।
चलो फटाफट से बताओ, मैं अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। अभिषेक नागर का आंसर आया है 193। अरे 193 भी नहीं है, क्या कर रहे हो? ये है अगला क्वेश्चन। कमेंट करते रहो आप लोग, ठीक है ना। मैं अगले क्वेश्चन पे आ गया हूँ। I can't anything. चलो ठीक है, ये आपका 187 है, शशांक का 189 आ गया। अरे भाई 187 है, ठीक है ना। कितनी कंट्रीज हैं? 187 कंट्रीज हैं, ठीक है, याद रखना। चलो यहाँ पर वर्ल्ड वेटलैंड डे की जो थीम है वो क्या रही है? वर्ल्ड वेटलैंड डे की हम यहाँ पर बात कर रहे थे, और बताएं फटाफट से। वही का आंसर आ गया है ए ऑप्शन, ठीक है, वेटलैंड्स एंड बायोडाइवर्सिटी। और किसी का कोई आंसर है तो फटाफट से बता दो, और जल्दी जल्दी करना है चीज़ों को, ठीक है ना, ऐसे ज़्यादा टाइम नहीं लेना है। चलो खैर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। I can't understand anything sir, what question you ask? Okay, I have asked, wait a second. Okay, I have asked how many countries are the member of UNESCO. Okay, चलो खैर, यहाँ पर ए ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सभी का आंसर आ चुका है, वरुण का आ गया है और बफी का आ गया, अभिषेक का आ गया, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा वेटलैंड्स एंड बायोडाइवर्सिटी। अगर मैं बात करता हूँ आपसे, जो वर्ल्ड वेटलैंड डे है कब मनाया जाता है, तो अभी हमने जो है ऊपर बात करी है सेकंड ऑफ फेब को ये आपका मनाया जाता है, ठीक है ना। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि ये रा, रामसर कन्वेंशन आपकी हुई थी, ठीक है ना। चलिए, ये सारी की सारी बात, बातें मैंने आपको ऊपर बता ही दी हैं। अच्छा एक बात और, ये रामसर कहाँ पे है? ये आपने अभी तक आंसर दिया नहीं है, मैंने ऊपर भी पूछा था ये वाला क्वेश्चन। रामसर जो लोकेशन है वो है कहाँ पर? रामसर आपका कहाँ पर है बताओ फटाफट से। चलो इसका आंसर दो। ईरान, वेरी गुड अभिषेक, ठीक है, रामसर आपका ईरान में, शाबाश। अब देखो ये क्वेश्चन आपके सामने आता है, what is India's rank. अब ये तो ऑप्शन भी दिख रहा है आपको, what is India's rank in the latest international IP index. अच्छा आईपी इंडेक्स क्या होता है आपका? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ठीक है ना। तो इंडिया की रैंक क्या है लेटेस्ट इंटरनेशनल आईपी इंडेक्स यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में, बताओ भाई फटाफट से कौन सा वाला हो जाएगा? 25, 40, 57 और 63। बफी 40, अभिषेक का 40, ठीक है। चलो खैर, और किसी का कोई आंसर? तो यहाँ पर अपना ऑप्शन नंबर बी जो 40 है ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। तो इंडिया की रैंक कितनी है? फोर्टियथ आई है। और अगर मैं आपसे बात करूँ 2019 में इंडिया की रैंक कौन सी बनी थी, ये, ये किसी को पता है क्या? 2019 में कितनी बनी थी? 57 शशांक का आंसर आ रहा है, 57 नहीं है डियर, ठीक है, 40 अपना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए खैर, थोड़ा सा हम अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं फटाफट से, बहुत ही जल्दी जल्दी आज चीज़ों को करना होगा। आ, एनु, आ, जो आपका एनुअल उदय उद्यानोत्सव होता है वो इनॉग्रेट किसके द्वारा किया गया है, बताएं भाई। नरेंद्र मोदी, निर्मला सीतारमन, रामनाथ कोविंद एंड स्मृति ईरानी। अच्छा, ये जो उद्यानोत्सव होता है ना, ये आपका बेसिकली क्या होता है, राष्ट्रपति भवन का एक फंक्शन होता है। बफी का आंसर आया है सी, वेरी गुड, रामनाथ कोविंद, ठीक है ना। तो ऑफकोर्स अब यहाँ पर बात की जा रही है आपके प्रेसिडेंट भवन की। सर मेरे जीएस में 15 से ज़्यादा आ ही नहीं रहे हैं, क्या करूँ? ओके कोई नहीं, अभी हम ना क्लास के बाद में ये सारी की सारी बातें करेंगे, आपके जो भी डाउट्स हैं। फिलहाल हम यहाँ पर क्वेश्चंस को करते हैं, फिर जो आ, उद्यानोत्सव मीन्स ये बेसिकली आपका राष्ट्रपति भवन में क्या है, ईयरली एक जो है सेरेमनी टाइप की यहाँ पर ऑर्गेनाइज की जाती है, जिससे कि क्या होता है कि जो मुगल गार्डन है राष्ट्रपति भवन के वो आपकी ओपन कर दिए जाते हैं सभी के सभी पॉपुलेशंस को, ठीक है ना। ये बात है यहाँ पे, बस एक छोटा सा फंक्शन होता है, ठीक है। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला question, who won gold medal at senior women's national weight lifting championship? National weight lifting championship women's के सेक्शन में किसने यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता हुआ है? अभिषेक का आंसर आया है 2019 36 रैंक, वेरी गुड। बफी का आंसर आया है वन, यहाँ पर वन क्या है, पूनम यादव, ठीक है। अभिषेक का आंसर आया है सी, मीना, मीराबाई चानू, ठीक है। और किसी का कोई आंसर है क्या? वन और सी आ गया, दोनों ही बिल्कुल गलत हैं, ठीक है। मीराबाई चानू आंसर नहीं है। बताओ भाई फटाफट से क्या आंसर होगा। कभी भी ऐसा थोड़ी है वेट लिफ्टिंग की बात आ गई तो मीराबाई चानू हो जाएगा। हाँ भाई, वरुण का आंसर आया है सी, सी तो मैंने काट दिया है, सी आंसर नहीं है, ए बी आंसर नहीं है। शशांक का आंसर डी आ रहा है, डी भी नहीं है। चलो खैर अब बचा ही क्या है, बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा राखी हल्दर। किसी ने यहाँ पर करेक्ट आंसर नहीं दिया है तो राखी हल्दर, अब याद रख लेना इसको, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को ये क्वेश्चन आता ही नहीं है। अभी चलो, जो राखी हल्दर जी हैं इनको गोल्ड मेडल मिला है senior women's national weight lifting championship में, और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? आजकल एसएससी थोड़ा सा अंदर जा रहा है तो ये याद रख लेना, ये बिलोंग करती हैं बंगाल से, ठीक है ना। कहाँ से बिलोंग करती हैं ये? बंगाल से जो है बिलोंग करती हैं। और कैटेगरी की बात करें तो कैटेगरी भी देख लो, इन्होंने 64 केजी की कैटेगरी में जो है ये जीता हुआ है गोल्ड मेडल। क्लियर है, याद रहेगा। अच्छा, आ, इसके बाद अगर मैं सेकंड नंबर की बात करूं, अगर मैं इंडिया इंडिया की बात करूं तो सेकंड में कौन आए, सेकंड, सेकंड नंबर पर कौन आए हैं? सेकंड पर आई हैं हरजिंदर कौर, ठीक है ना। कौन है? हरजिंदर कौर, ठीक है। ये भी लिख लेना एक बार कहीं पर, हरजिंदर कौर है। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आ जाऊं मैं, चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपका। अच्छा ये और ये आपका ऑर्गेनाइज कहाँ पर हुई थी? जो आपकी नेशनल वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप है ये आपकी कोलकाता में ही जो ऑर्गेनाइज हुई थी, ठीक है ना। कोलकाता में ही आपकी ऑर्गेनाइज हुई थी, ठीक है। इसको भी एक बार याद रख लेना, क्वेश्चन आ सकता है। Mirabai Chanu 49 KG category, very good, ये आपका 49 केजी कैटेगरी में है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो ये आपका cabinet has approved the setting up of Vadhavan port in which state? तो वाधावान पोर्ट का जो है किस कैबिनेट ने अप्रूव किया है setting up of Vadhavan port, कौन सी स्टेट में जो है ये आपका बनने वाला है, सेटिंग अप इसकी होने वाली है, बताएं जरा फटाफट से इसका आंसर दो भाई। महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, ओडिशा, किसी का आंसर ही नहीं आ रहा भाई। महाराष्ट्र, ठीक है, चलो खैर एक का आंसर आ गया है, किसका आया है ये? अभिषेक का आंसर आ गया महाराष्ट्र, वेरी गुड। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महाराष्ट्र। तो यहाँ पर पीएम मोदी ने जो है वो अप्रूव कर दिया है कि जो वाधवान पोर्ट है वो आपका कहाँ पर बनेगा, महाराष्ट्र में बन रहा होगा, ठीक है। शशांक का आंसर डी नहीं, मेरी डी आंसर नहीं है, ठीक है, ओडिशा नहीं होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, which ministry has recently launched ease of living index and municipal performance index 2019? कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है बताओ?
ए है ministry of housing and urban finance, home affairs, H R D, या फिर आपका M health and family welfare. Buffy का आंसर आया है ए, ओके। और बताओ भाई। अभिषेक का डी डी, ठीक है, हेल्थ एंड वेलफेयर भी आ गया। और बताओ। तो यहाँ पर जो है राइट आंसर हो जाएगा option number A, D option आपका नहीं होगा। Ministry of housing and urban affairs ने जो है ये लॉन्च किया है ease of living index and municipal performance index, ठीक है ना। तो देखो जब यहाँ पर बात ही की जा रही है कि लिविंग रहने की बात की जा रही है, लिविंग इंडेक्स की बात की जा रही है, तो उसमें हेल्थ एंड फैमिली का कोई मतलब ही नहीं है ना, होम अफेयर्स का मतलब है ना एच आर डी का मतलब है। यहाँ पर आपका हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स की तो बात की जा रही है कहीं ना कहीं, है ना। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, ये रहा अपने सामने, कहाँ चला गया देखो। What was the theme of the international day of zero tolerance for women genital mutilation 2020? जो इंटरनेशनल डे है जीरो टॉलरेंस का फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन के लिए, वो आपका उसकी थीम क्या रही है, ठीक है। और ये भी बताओ वो आपका ऑब्जर्व कब किया जाता है। अर्बन मतलब, अर्बन का मतलब होता है शहरी। बफी का आंसर आ रहा है ए, ठीक है। और बताइए, ये रहे आपके सामने options, unleashing youth power, then आपका focus on human rights, then है मोबिलाइजेशन एंड इन्वॉल्वमेंट वाला, देन है role role of man and boys in eradication of FGM. तो किसी का यहाँ पर और किसी का आंसर आ नहीं रहा है, बफी का आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो option number, sorry, option number A जो है यहाँ पर अपना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, unleashing youth power, one decade of accelerating actions for zero female genital mutilation, ये अपना यहाँ पर जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये जो अपना डे है फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन 2020 आपका कब ऑब्जर्व किया गया, तो ये ऑब्जर्व किया गया है सिक्स ऑफ फेब्रवरी, ठीक है। कब ऑब्जर्व किया गया है, सिक्स ऑफ फेब्रवरी को ये अपना ऑब्जर्व किया गया है। क्लियर है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पर ये रहा, what was the theme of, अरे ये तो सेम क्वेश्चन है देखो, who recently won Mystic Kalinga literary award. वैसे अनलीज यूथ पावर था जीरो टॉलरेंस डे का, नहीं अनलीज यूथ पावर इसका आई थिंक नहीं था आपका, हाँ अनलीजिंग यूथ पावर ही तो था वो, ऑप्शन नंबर ए तो बताया मैंने। हाँ भाई 2019 की बात हो रही है, जीरो टॉलरेंस डे, ठीक है ना। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। आ, ये है आपके सामने, who recently won Mystic Kalinga literary award, इसका आंसर बताओ। आ, राम, हेलो, आ, मैं आपको ऑडिबल हूँ क्या? मैं एक बार ऑडिबल हूँ तो एक बार आप थम्स अप वगैरह करके दिखा देना, ठीक है ना। आई थिंक बीच में कुछ नेटवर्क इश्यू आ गया था। ओके, अभिषेक का आंसर आ रहा है यस, ठीक है। इसका आंसर बताओ, Mystic Kalinga literary award, audible, ठीक है। मिस्टिक कलिंगा लिटरेरी अवार्ड जो है किसने जीता है? A option, B option, C या डी? फटाफट से इसका आंसर बताओ।
हाँ भाई, और ये कहाँ पर दिया गया ये भी बताएँ। बफी का आंसर आ रहा है बी, बी यहाँ पर आपका राइट आंसर नहीं है, बी भी नहीं है, सी भी नहीं है, ए भी नहीं है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मनोज दास, ठीक है ना। तो मनोज दास को जो है मिस्टिक कलिंगा लिटरेरी अवार्ड मिला है और ये आपकी जो सेरेमनी है ये आपकी भुवनेश्वर में जो है कंडक्ट की गई थी, ठीक है। कहाँ पर मिला है? भुवनेश्वर में, ठीक है। कहाँ पर मिला है? भुवनेश्वर में, जो कि ओडिशा में, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये रहा। Who inaugurated the first commercial flight operations at Vidar airport? Vidar airport पे किसने इनाग्रेट किया है पहली कमर्शियल फ्लाइट को? बताओ फटाफट से। और ये भी बताओ ये आपका जो एयरपोर्ट है विडार एयरपोर्ट ये कहाँ पर है? मेन क्वेश्चन तो यही है कि विडार एयरपोर्ट है कहाँ पे। अभिषेक का आंसर आया है नो आइडिया हो गया, ठीक है। विडार एयरपोर्ट सिचुएटेड इन, हाँ बताओ भाई कहाँ पे है? आ, बफी का डी आ गया, बी एस येदियुरप्पा, ठीक है। और बताओ भाई किसी का कोई आंसर? तो क्लियर है। यहाँ पर अपना जो बी एस येदियुरप्पा है इन्होंने इनाग्रेट किया है फर्स्ट कमर्शियल फ्लाइट ऑपरेशंस को विडार एयरपोर्ट पर। और जो विडार एयरपोर्ट है ये आपका सिचुएटेड है बेंगलुरु में, ठीक है ना। बेंगलुरु कर्नाटका, ऑफकोर्स जब येदियुरप्पा की बात हो रही है तो आपका ये कहाँ होगा? आपका ही कर्नाटका में होगा, ठीक है ना। तो बेंगलुरु कर्नाटका में जो है आपका विडार एयरपोर्ट सिचुएटेड है, इसको थोड़ा सा याद रख लेना, ठीक है, क्योंकि इसके यहाँ जो विडार एयरपोर्ट है यहाँ से आपकी पहली डायरेक्ट फ्लाइट गई है। क्लियर है? चलो खैर अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, Which state has recently launched Mukhyamantri Parivar Samriddhi Yojana? मुख्यमंत्री अभिषेक का आंसर डी आया है, I think it's in Karnataka, ठीक है, वेरी गुड। डी आंसर नहीं था वहाँ पे, आ, अच्छा पिछले वाले क्वेश्चन का, ठीक है, येडियुरप्पा ने इसको इनाग्रेट किया था। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, यहाँ पे मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, अभिषेक का यूपी, बफी का यूपी, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर अपना राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा? अरे यूपी, वरुण का आंसर भी आ गया यूपी, क्या कर रहे हो? और कोई? चलो यूपी को मैंने हटा दिया, चलो ठीक है, इसको मैं यूपी को यहाँ से हटा देता हूँ। अब बताओ, this M M P S Y means sir, M M P S Y कहाँ पे है? M M P S Y, अच्छा ये एक आपकी योजना है बेसिकली, ठीक है, जिसका नाम है मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, जिसमें कि आपका एक फैमिली को जो बेनिफिट्स दिए जाएंगे। एच पी आ गया है वरुण का आंसर, हिमाचल प्रदेश, ये भी गलत है। और अनुराग का आंसर आया है हरियाणा, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा में जो है आपकी स्कीम लॉन्च करी गई है मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, इसको ध्यान रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसमें क्या होगा, आपको six thousand rupees per year दिए जाएंगे, ठीक है ना, six thousand rupees per year दिए जाएंगे किन लोगों को, जिनकी इनकम जो एनुअल इनकम है वो one point eight zero lakh rupees से नीचे होगी, ठीक है ना। जिस भी फैमिली की एनुअल इनकम 1.80 लाख रुपीस से कम होगी उनको क्या किया जाएगा, ये six thousand rupees per year दिए जाएंगे। और जिनका लैंड जो है उनके पास में फाइव एकड़ से कम होगा, ठीक है ना, फाइव एकड़ से कम उनके पास में लैंड होना चाहिए। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये योजना आपको समझ में आ गई क्या क्या होता है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये है first India Africa defence minister conclave was recently held at which city.
बताओ भाई फटाफट से। Then I will shift my house in Haryana. अच्छा जी, चलिए खैर देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, first India Africa defence ministers conclave recently कौन सी सिटी में हुआ है? बफी का आंसर आया है सी लखनऊ, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका जो डिफेंस एक्सपो है वो भी लखनऊ में हुआ है, तो यहाँ पर आपको कोई भी क्वेश्चन आ जाए, ठीक है ना, यहाँ से दो तीन क्वेश्चन बनेंगे आपकी, दो तीन मीटिंग्स हुई हैं इंडिया की और भी कंट्रीज़ के साथ में, तो अगर डिफेंस मिनिस्टर वाली मीटिंग्स हुई है ना इस बार कहीं भी, तो वो कहाँ पर हुई है? लखनऊ में। अभिषेक का भी आंसर आ गया लखनऊ, वेरी गुड। तो लखनऊ याद रखना, आपका कोई भी मीटिंग का आपके सामने नाम आ जाए डिफेंस वाली, तो वो लखनऊ में ही हुई है, क्योंकि आपका डिफेंस एक्सपो कहाँ पे हुआ था? अभी लखनऊ में हुआ था, क्लियर है। तो ये बस आपकी छोटी सी बात है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को बीच में डाल दिया था, ठीक है। अच्छा, ये डिफेंस एक्सपो आपका कौन सी डेट को हुआ था, ये और यहाँ पर ध्यान रख लेना, ये आपका सिक्स ऑफ फेब को हुआ था, ठीक है ना। डिफेंस जो अपना एक्सपो है वो सिक्स ऑफ फेब को हुआ था, क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा, fashion show naturally north east the Naga narrative was held in which state. ये एक फैशन शो है जिसमें कि आपका नेचुरली नॉर्थ ईस्ट, इसका नाम है द नागा नैरेटिव, ठीक है ना। और अगर आपकी नॉर्थ ईस्ट की बात कहीं भी की जाती है तो वो अपने लिए ऑफकोर्स एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन ही जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर बताओ, ये आपका, अ, जो है कहाँ पर आपका ऑर्गेनाइज किया गया है इसे? हरियाणा, यूपी, गुजरात, एचपी। बफी का आंसर आया है ए, हरियाणा, ठीक है। और बताओ, तो चलो खैर इसको मैं बता ही देता हूँ, जल्दी जल्दी आंसर दिया करो आप लोग, ठीक है ना, ज़्यादा सोचना विचारना नहीं है। इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा। यहाँ पर जो हरियाणा का सूरज कुंड है, ठीक है ना, इसका अगर मैं लोकेशन के लिए स्पेसिफिक जाता हूँ तो सूरज कुंड हरियाणा में जो है आपका naturally north east the Naga narrative का जो फेस्टिवल, बेसिकली एक फैशन शो है, फेस्टिवल नहीं है, ठीक है, इस फैशन शो को ऑर्गेनाइज किया गया, ठीक है। चलो खैर अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन रहा। अच्छा एक बात और, ये जो आपका फैशन शो है इसको क्यूरेट किसने किया था या फिर इसको जो ऑर्गेनाइज किया है वो ऑर्गेनाइज करने वाले कौन है? तो रितु बेरी, रितु बेरी ने इसको ऑर्गेनाइज किया है, ठीक है। ये भी हो सकता है कि आपसे पूछ लिया जाए, तो इसको भी एक बार लिख लेना या फिर नोट डाउन कहीं भी कर लो, ठीक है। रितु बेरी एक बहुत ही बड़ी जानी मानी फैशन डिजाइनर है, ठीक है ना। इन्होंने जो है इसे क्यूरेट किया है, यानी कि इसकी देखरेख जो है इनके अंडर ही हुई है, ये पूरा का पूरा जो फैशन शो हुआ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये देख लो अगला question, who had been appointed as Britain's new high commissioner to India. Britain के नए हाई कमिश्नर इंडिया में कौन है? ऑप्शन है आपके सामने ए बी सी डी, बताओ भाई फटाफट से क्या हो जाएगा अपना राइट आंसर। नो आइडिया, कोई बात नहीं। देखो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा फिलिप बार्टन। बस थोड़ा सा इसे ध्यान रख लेना क्योंकि करंट में आ गया तो फरवरी का मैं नहीं चाहता हूँ कि आप फरवरी और जन में से कोई भी थोड़ी सी भी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर छोड़ो, ठीक है ना। कुछ भी क्वेश्चन बन गया तो हमें दिक्कत पड़ जाएगी, ठीक है। तो ये फिलिप बार्टन जो है वो अपॉइंट किए गए ब्रिटिश के हाई कमिश्नर इंडिया में। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला question, which edition of defence expo 2020 recently concluded in Lucknow. तो लखनऊ में आपका कौन से नंबर का ये डिफेंस एक्सपो हुआ था, बताओ भाई कौन से नंबर का डिफेंस एक्सपो यहाँ पर लखनऊ में जो है ये हुआ था।
ओके, किसी का आंसर नहीं आ रहा। चलो खैर इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ। ये इलेवेंथ नंबर का था, ठीक है ना। कौन से नंबर का था ये? आपका इलेवेंथ नंबर का एडिशन यहाँ पर आपका ये, अ, कंडक्ट हुआ है। क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे आते हैं। बाकी की सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ डिफेंस एक्सपो के बारे में। अ, who won the, uh, men's trophy at the senior national weight lifting championship? Senior national weight lifting championship में मेंस ट्रॉफी किसने जीती है? अ, okay, eleven eleven, very good Abhishek and Buffy. चलो ये बताओ, अ, बफी का आंसर आया है सी, गुरदीप सिंह, ठीक है। यहाँ पर सीनियर की बात की जा रही है, ठीक है ना, ये भी ध्यान रखना। अम, किसी का आंसर और कुछ खास आया नहीं है। चलिए मैं यहाँ पर अब आपको आंसर, अ, सतीश शिवलिंगम शायद नहीं, सतीश शिंगले, अ, शिवलिंगम भी यहाँ पर नहीं है। सीनियर की बात की जा रही है, senior national weight lifting championship, ठीक है ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जेरेमी लाल रिंगो, अ, रिनोगा, ठीक है ना। थोड़ा सा अजीब सा नाम है ये, इनका सरनेम जो है वो, खैर जेरेमी आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना इसको। थोड़ा सा आपका सीनियर का आपको यहाँ पर ध्यान देना है। अगले क्वेश्चन पर आता हूँ, ये आपका अगेन कोलकाता में ही हुआ है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following has recently received world heritage certificate from UNESCO? UNESCO से रिसेंटली किसको अभी वर्ल्ड हेरिटेज का सर्टिफिकेट मिला हुआ है? जयपुर, अजमेर, पुष्कर, भरतपुर। बताओ भाई फटाफट से इसका आंसर दे दो, अब क्या दिक्कत है इसमें। यूनेस्को तो, यूनेस्को का तो आपको सारी की सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। आंसर क्या आ रहा है भाई? Okay, A and Jaipur, very good. यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है जयपुर हो जाएगा, ठीक है ना। तो जयपुर को क्या है अभी रिसेंटली, अ, वर्ल्ड हेरिटेज का सर्टिफिकेट मिला हुआ है, ठीक है, जयपुर, हाँ करेक्ट है। चलो यहाँ पर जो है आपका, जिसको हम क्या बोलते हैं, पिंक सिटी ऑफ इंडिया भी बोलते हैं जयपुर को, या फिर पिंक सिटी ऑफ राजस्थान बोल दो, ठीक है। तो ये इसको मिला है। अच्छा, यूनेस्को के डायरेक्टर जनरल का नाम क्या था बताओ जरा मुझे, अभी हमने, अभी अभी हमने बात करी थी इसकी। मिजोरम के हैं शायद जेरेमी, हाँ शायद, या ये मुझे भी कंफर्म नहीं है, लेकिन ये हाँ नॉर्थ ईस्ट के ही हैं। अजूले, वेरी गुड। चलो ये ऐसे ही चीज़ें आपको क्या है याद रख के चलनी है, ठीक है ना। ये देखो यहाँ पर क्या है, which of the following won the first ever Khelo, uh, Khelo India ice hockey championship? किसने जीती है जो सबसे पहली खेलो इंडिया आइस हॉकी चैंपियनशिप हुई है? बताओ फटाफट से इसका आंसर क्या हो जाएगा। ये आपके सामने Ladakh scouts, I T B P, B S F, C I S F, ये आपके, अ, बेसिकली टीम के नाम दिए हुए हैं। अम, किसी का कुछ खास आंसर आया नहीं। लद्दाख स्काउट्स, बफी का ए आ गया है, अभिषेक का भी आ गया, वेरी गुड, शाबाश। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, लद्दाख स्काउट्स। इन्होंने आपका सबसे पहली जो अभी इंडिया की खेलो इंडिया आइस हॉकी चैंपियनशिप ये आपकी कंडक्ट हुई है और लद्दाख स्काउट्स ने इसको जीत लिया है, ठीक है ना। चलिए, और हाँ किसके, आ, किसके साथ ये खेल रहे थे, यानी कि आपको यहाँ पर रनर अप कौन है, तो ये भी देख लेना। I T B P जो इसके रनर अप हैं, ठीक है, सेकंड वाले नंबर पर दिख गया तो हम इसको देख ही लेते हैं। अगले क्वेश्चन पर देखो, who recently became the youngest bowler to take a hattrick in test cricket, ठीक है, आइस हॉकी एंड बॉल्स को पहली बार इंक्लूड किया है गेम्स में। हाँ भाई ठीक है, वेरी गुड। इसको बताओ भाई, यंग बॉलर कौन है जिसने हैट्रिक ली है टेस्ट क्रिकेट में? कौन बन गया youngest bowler? Option okay Buffy का आंसर आ गया है डी, मोहम्मद अब्बास। अच्छा ये और बताओ लोकेशन इनकी क्या है, कहाँ से ये बिलोंग करते हैं? अब्बास तो खैर यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर है नहीं, बताओ भाई और कोई। अम, और किसी का आंसर आ नहीं रहा है I think, और किसी को नहीं आया है। वरुण का आंसर आया है ए, ओके चलो खैर वरुण का आंसर आ गया ए, वेरी गुड। यहाँ पर आपका नसीम शाह जो है वो यंगेस्ट बॉलर बन गए हैं जिन्होंने हैट्रिक ली है टेस्ट क्रिकेट में। अच्छा एक बात और बताओ, ये नसीम शाह कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? ये और बता दो कौन सी कंट्री से ये बिलोंग करते हैं। हाँ भाई पड़ोसी ही हैं हमारे, थोड़े से उल्टे पड़ोसी हैं, कोई बात नहीं। बताएँ इसका आंसर। पाक, पाक, ठीक है। वरुण का आंसर आ गया, अभिषेक का आंसर आ गया पाक, ठीक है। तो इस बात को भी आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। दिनेश का भी आंसर आ गया, ठीक है, वेरी गुड। अभिषेक का सिक्सटीन ईयर्स ओल्ड, शाबाश, ठीक है, ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। अच्छा और हाँ एक बात और, इन्होंने हैट्रिक ली कौन सी टीम के अगेंस्ट थी, ठीक है ना, यानी ये पाकिस्तानी टीम में है और इनके अगेंस्ट कौन सी टीम थी, ये और एक बार बता दो, हो सकता है कि आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, है ना। किसी को आ रहा है क्या इसका आंसर? आ, लंका नहीं भाई, लंका अंका नहीं है, है अपना नेबरहेड कंट्री ही, लेकिन श्रीलंका नहीं है, बाउंड्री टच होती है अपनी उस कंट्री से, ये भी मैं आपको हिंट देता हूँ। Bangla, okay Shashank, very good. यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अफगानिस्तान नहीं है, बांग्लादेश है, ठीक है। शशांक का, दिनेश का, बफी का आंसर अफगानिस्तान नहीं है, ठीक है, बांग्लादेश के अफगानिस्तान की टीम से क्या ही। खैर यहाँ पे देखो बांग्लादेश जो है आपका राइट, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये दोनों चीज़ें आप यहाँ पर ध्यान रख लेना। अगले क्वेश्चन पे आता हूँ, ज़्यादा टाइम मत लिया करो आंसर देने में, ठीक है ना। Who is the author of the book a child of destiny and autobiography? किसने ऑथर करी है book a child of destiny and autobiography? Options A B C D, फटाफट बताओ कौन सा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलो बद-, आ, बोले फटाफट से। <coughs> सॉरी, चलो भाई इस बुक के ऊपर जो है आ, बफी का बी आ गया, सी आ गया, पॉला एम मूर आ गया है। पॉला एम मूर तो यहाँ पे ऑप्शन में भी नहीं है की है ये तो नहीं भाई, पॉला एम मूर की नहीं है ये, इंडियन ऑथर ही हैं इसके। चलो फटाफट से बताओ, अ चाइल्ड ऑफ डेस्टिनी किसने लिखी हुई है ये बुक? और हाँ ये जो है आपके वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया, वेंकैया नायडू, इसके ऊपर इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मतलब अपना एंगर शो किया है इसके ऊपर, ठीक है ना, इस बुक के ऊपर।
चलो खैर, इसका मैं आंसर बताता हूँ। सी ऑप्शन जो वरुण ने दिया है और किसने दिया है, बफी का गलत हो गया। खैर, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। रामकृष्णा राव ने इस बुक को लिखा हुआ है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, याद रखना। क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है क्योंकि इसके ऊपर थोड़ा सा जो है आपका थोड़ी लड़ाई बड़ाई चली थी, है ना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, पॉलिटिकल बुक है थोड़ी सी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये देखो आपके सामने क्या है, who became the youngest girl in the world to summit Mount Aconcagua. Mount Aconcagua को, अ, अ, समिट करने वाली सबसे यंगेस्ट गर्ल कौन बन गई है अब? ए बी सी डी में से कोई ऑप्शन बताएं भाई। बफी का आंसर आ गया है डी, ठीक है। और लोग बताओ, अ, फटाफट से बोलते जाओ। और इनकी उम्र क्या है, है ना, इनकी एज है कितनी, ये भी बता दो। और माउंट एकोंकागुआ की बात हुई है तो इसकी हाइट भी बता देना एक बार चाहो तो, है ना। और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं ये भी बता देना, सारी की सारी चीज़ें बताते जाओ। वरुण का आंसर आ गया है डी, ठीक है, डी आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अच्छा, इनके बारे में दो तीन चीज़ें, ये कहाँ से बिलोंग करती हैं ये बता दो सबसे पहले तो। पता है किसी को? She is a South Indian girl. नहीं, साउथ इंडियन नहीं है। आ, ये वैसे बिलोंग तो करती हैं मुंबई से, ठीक है, मुंबई से बिलोंग करती हैं, नाम से कुछ नहीं होता, ठीक है। Eight eight, eight eight four eight इसकी हाइट नहीं है, ठीक है, एट एट फोर एट नहीं है माउंट एकोंकागुआ की। शशांक का आंसर आया है बी, अभिषेक का twelve years old, very good, इनकी एज है ट्वेल्व ईयर्स की, ठीक है, शाबाश। और शशांक का आंसर बी आया है, बी तो आंसर है ही नहीं, ठीक है। चलो, इसकी जो मुंबई बेस्ड तमिलियन, ठीक है, चलो खैर कोई नहीं। यहाँ पर आपका जो, अ, माउंटेन पीक की हाइट हो जाएगी वो हो जाएगी six nine six two metre, ठीक है, six nine six two metre आपकी जो है ये हाइट हो जाएगी, क्लियर है। चलो खैर, सबको बढ़िया समझ, अ, समझ में आ गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला question, who has, uh, who had been adjudged player of the series for the ICC under nineteen world cup. Under nineteen ICC world cup में किसको best player of the series, basically player of the series का जो है अवार्ड मिला है, बताएं जरा। अ, अकबर अली, सुशांत मिश्रा, परवेज हुसैन इमोन, यशस्वी जायसवाल। क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर, बताओ जरा, फटाफट से बोल दो, जल्दी जल्दी बोलो, फिर हमें बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं। आप लोग क्या कर रहे हो। ये बफी का आंसर आ गया है डी, ओके। और बताओ, फटाफट से बोलते जाओ भाई, और किसी का कोई आंसर आ ही नहीं रहा है। चलो खैर, अब मैं आंसर आपको बता ही देता हूँ। यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी, बफी का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। Option number D Yashasvi Jaiswal जो हैं ये आपके बने हैं, अ, player, uh, player of the series, जिन्होंने फिनिश किया है टॉप पे, ठीक है। इनके नाम से कंफ्यूज मत होना, ये मेल ही है, ठीक है ना, क्या है आपके मेल ही हैं और ये एक बॉय हैं। और इन्होंने क्या किया है, फोर हंड्रेड रन बनाए हैं पूरी की पूरी सीरीज़ में और तीन इन्होंने, अ, विकेट्स लिए थे, ठीक है ना। तो ये जो है आपके प्लेयर ऑफ the series बन गए हैं। खैर, अभिषेक का आंसर भी करेक्ट आ गया, वरुण का आ गया और शशांक का भी आ गया, शाबाश। चलो खैर, फोर हंड्रेड रन बनाए, वेरी गुड, शाबाश। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये शशांक ने अपना आंसर क्यों चेंज कर दिया भाई?
चलो, twenty third national conference on e governance was recently organised in which city? जो ट्वेंटी थर्ड नेशनल आपकी कॉन्फ्रेंस है ई गवर्नेंस के ऊपर, वो, वो ऑर्गेनाइज कौन सी सिटी में हुई है? बताओ फटाफट से। Kolkata, Chennai, New Delhi, option number D आपका मुंबई है। अम, अ, बफी का आंसर आया है न्यू दिल्ली। अ, न्यू दिल्ली खैर यहाँ पर आपका राइट आंसर नहीं होगा। चलिए खैर ये इंडिया की ना कैपिटल ही है, लेकिन हम इसको फाइनेंशियल कैपिटल बोलते हैं। अब तो बता दो आंसर। अब आ गया है, एन डी आ गया है, न्यू दिल्ली नहीं है, बफी का मुंबई आ गया, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी मुंबई, ठीक है। मुंबई जो है आपका राइट आंसर होगा, शशांक सी नहीं होगा, ठीक है, याद रखना इसको। मुंबई में आपकी जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है आपकी ई गवर्नेंस के ऊपर, वो उसका ट्वेंटी थर्ड एडिशन, कौन सा एडिशन आपका यहाँ पर हुआ है? ट्वेंटी थर्ड एडिशन। ये ऐसे क्वेश्चन ना पूछ लिए जाते हैं। और अगर मैं इसकी बात करूँ, ये, अ, ऑफकोर्स आपकी गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र ने की होगी, महाराष्ट्र की बात हो ही रही है, मुंबई की बात हो रही है, तो ये बता दो इसके सीएम कौन है? आजकल बहुत ही ज़्यादा चर्चा में है भाई, सीएम कौन है यहाँ के? ज़रा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताते रहो, ठीक है ना। मैं अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। ये रहा आपके सामने अगला question. State has recently announced Kaveri delta region as a protected special agriculture region. बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना। आ, उधार ठाकरे, ओके। देखो यहाँ पर आपका उद्धव ठाकरे जो है इसके, आ, सीएम हो जाएँगे। अगला ये क्वेश्चन बताओ यहाँ पर अब आपका क्या हो जाएगा? यू ठाकरे, ठाकरे, तम, ओके ठीक है, वेरी गुड। बफी का आंसर आया है तमिलनाडु, ठीक है। और लोग बताओ भाई क्या लग रहा है आप लोगों को यहाँ पे आंसर? <coughs> आह, चलो खैर यहाँ पे आंसर बताओ, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? तो हम्म, किस किस का आंसर आ रहा है, तमिल या आंध्रा? चलो खैर ठीक है, यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, ठीक है ना। तमिलनाडु ने क्या किया है आपका कावेरी डेल्टा रीजन जो है आपका, आपको पता है कावेरी रिवर वहाँ से होके चलती निकलती है, तो एक डेल्टा ही बना रही होती है, और उस डेल्टा रीजन को तमिलनाडु ने क्या किया, एक प्रोटेक्टेड स्पेशल एग्रीकल्चर जोन बना दिया है। इससे क्या होगा ना कि स्टेट की फूड सिक्योरिटी बनेगी। इन्होंने जो रीजन दिया है इसका, वो दिया है कि स्टेट की फूड सिक्योरिटी यहाँ पर जो है फूड्स की जो है सिक्योरिटी हो पा रही होगी। क्लियर है? आ, कहो तुक्का मार दूं, चलो भाई तुक्का मार के ही बताते रहो, लेकिन जो मैं चीज़ें फिर बताऊं याद हो जानी चाहिए, ठीक है ना। एग्जाम में तुक्का मत मार देना, समझे, नहीं तो नेगेटिव आंसर लेके आ जाओ। चलो फूड सिक्योरिटी को जो है अपना रीज़न इन्होंने बताया है। बाकी अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है ना। चलिए अच्छा, तमिलनाडु की बात हो ही रही है तो इसका लगे हाँ सीएम भी बता दो, तमिलनाडु के सीएम का नाम क्या है? हाँ भाई तमिलनाडु के सीएम का नाम बताओ, तब तक मैं अगले क्वेश्चन पे आ रहा हूँ, ठीक है ना। चलो ये रहा अगला क्वेश्चन, एक भारत श्रेष्ठ Bharat campaign begin on dash across India. कौन सी डेट को एक भारत श्रेष्ठ भारत कैंपेन स्टार्ट हुई है? चलो भाई बोलो, जल्दी से आंसर दो। ए बी सी डी में से क्या होगा? एडापल्ली पलानीस्वामी, वेरी गुड। करूपापल्ली कौन है भाई? करूपापल्ली थोड़ी है, एडापल्ली पलानीस्वामी है। चलो इसका आंसर बताओ, एक भारत श्रेष्ठ भारत।
किसी का आंसर ही नहीं आ रहा अभी। चलो आ, बताऊँ फिर मैं आंसर इसका। टेंथ फरवरी को जो है ये आपकी एक भारत श्रेष्ठ भारत की कैंपेन लॉन्च करी गई है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। कब से? टेंथ ऑफ फरवरी से, से कुछ नहीं है, जो आपका बेसिकली इसका जो मेन मोटो है एक भारत श्रेष्ठ भारत का, वो ये है, जो भी अपने आपको पता है अपनी कंट्री में काफ़ी सारी डाइवर्सिटी है, कई सारे स्टेट्स हैं, कई सारे यूटीज़ हैं, ठीक है ना। तो स्टेट और यूटीज़ के बीच में क्या हो, एक इंटीग्रेशन बन पाए, हम जो पूरी इंडिया जो है एक integrated, you killed my language okay current से डर लगता है जीएस से भी कहाँ से क्या पूछेगा नहीं पता। अरे कोई बात नहीं, अभी आपको ना जब आप ये पूरे की पूरी क्लासेस को कंप्लीट कर लोगे आपको पता चलना शुरू हो जाएगा कहाँ से जो है वो आपका करंट अफेयर्स बनते हैं, ठीक है। ये देखो स्टेट और यूटीज़ के बीच में इंटीग्रेशन लाने के लिए हमने एक कैंपेन लॉन्च करी है। बेसिकली आपका जो है गवर्नमेंट ने एक कैंपेन लॉन्च करी है जिसका नाम क्या है, एक भारत श्रेष्ठ भारत। आपका ये टेंथ ऑफ फरवरी को स्टार्ट हुई है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपके सामने, nineteenth Hunar Haat has been inaugurated at which place. फटाफट से आंसर देना शुरू करो। नाइनटीथ हुनार हाट कौन से प्लेस पर इनॉग्रेट होना, आ, कौन से प्लेस पर इनॉग्रेट हुआ है? What is Ek Bharat Shreshtha Bharat mean sir, explain in English. Okay, uh, Ek Bharat Shreshtha Bharat is a campaign in which we, uh, in which the government wants that the UTs, all the UTs and states of the country will act as a integrated one, ठीक है ना, गॉट इट। चलो खैर इसका आंसर बताओ फटाफट से। नाइनटीन्थ हुनार हाट कौन से प्लेस पर इनॉग्रेट हुआ है? uh, शशांक ने आंसर दिया है सी, ठीक है कोई बात नहीं। अभिषेक ने दिया है एमपी इंदौर, ठीक है भाई। Is Hunar Haat is a festival, अरे ये हाट होता है, ठीक है ना, एक टाइप का बेसिकली मार्केट टाइप होता है, ठीक है, इंदौर, ठीक है। ये जो है इंदौर अपना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इंदौर कहाँ पर है? एमपी में है, ठीक है। लगे हाथ एमपी के सीएम का नाम भी बता दो, एमपी के सीएम का नाम बता दो और इनके जो है गवर्नर का नाम भी बताओ, ठीक है। चलो और एक बात और, जो इनॉग्रेट हुआ है ये आपका हुनार हाट, ये ना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन है। कौन है? Union minister of minority affairs, union minister of minority affairs, इन्होंने इसको इनॉग्रेट किया। का नाम भी आप मुझे बता दें। बफी का आंसर आ गया कमलनाथ। कमलनाथ उस टाइम पे थे, लेकिन आप राइट आंसर इस बार क्या करोगे, शिवराज सिंह चौहान ही करना, ठीक है। कोई भी कमलनाथ करके मत आ जाना, क्लियर है। अगर पेपर में ऑप्शन में आपको शिवराज सिंह चौहान भी दिखता है तो शिवराज सिंह चौहान ही आंसर मार्क करना है, क्लियर है। चलो माइनॉरिटी अफेयर्स के यूनियन मिनिस्टर कौन है ये बता दो। अर्जुन मुंडा, और कोई भाई? चलो इसका आंसर आप लोग देना और मैं यहाँ पर अगले क्वेश्चन पे आता हूँ, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, Hornbill festival was recently celebrated in which state. Hornbill festival आपका कौन से स्टेट में ऑर्गेनाइज किया गया है? यूपी, एमपी में कोई कांग्रेस है?
शशांक सिंह, मैं समझ नहीं पाया आप क्या बोलने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। ये बताओ, ये आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है नागालैंड, डी डी त्रिपुरा हो गया, नागालैंड आ गया। अरे नागालैंड में नहीं है, ठीक है। हॉर्नबिल आपका नागालैंड में जो है ऑर्गेनाइज सेलिब्रेट नहीं किया गया है। चलो खैर, ये आंसर करेक्ट आया है, वरुण का आया है और ठीक है, वरुण का ही आया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका त्रिपुरा जो है राइट आंसर हो जाएगा। और ये बात और बताओ, त्रिपुरा के सीएम कौन है, ठीक है। और ये ये जो आपका हॉर्नबिल फेस्टिवल है त्रिपुरा के अगरतला में ये आपका सेलिब्रेट किया गया है, ठीक है ना। कहाँ पर? अगरतला में, है ना, जो कि कैपिटल भी है। बफी मिजोरम, मिजोरम, मिजोरम भी राइट आंसर नहीं है, त्रिपुरा है राइट आंसर, ठीक है ना। चलो आ, अच्छा, इसका जो मेन एम था वो ये था कि जो हॉर्नबिल है उसका, हॉर्नबिल की मदद से क्या किया जाए, लोगों की जो लिवलीहुड है उनको टूरिज्म को सपोर्ट किया जाए और उनकी लिवलीहुड को थोड़ा कहीं ना कहीं इंप्रूव किया जा सके, ठीक है। क्योंकि इन लोगों का क्या होता है ना कि टूरिज्म से जो है काफ़ी सारी हेल्प मिल रही होती है, है ना। खैर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए, ये जो है सबसे पहली बार इस स्टेट में कंडक्ट हुआ है। मुस्लिम अंकल हैं कोई, अरे मुख्तार अब्बास नकवी जी हैं, ठीक है। चलिए सर, नागालैंड ही है, नागालैंड नहीं है डियर। देखो हॉर्नबिल फेस्टिवल ना नागालैंड से रिलेट करता है, लेकिन मैं क्या बात कर रहा हूँ, देखो अब ये ना आप लोग गलत करके आओगे, मुझे लग रहा है आप लोगों का। देखो थोड़ा सा ध्यान दो यहाँ पे, टेन दिसंबर, टेन दिसंबर क्या है, ये आपका ऑर्गेनाइज किया गया है एट्थ ऑफ फरवरी को, ठीक है ना। एट्थ ऑफ फरवरी को ये आपका ऑर्गेनाइज किया गया है। और ये जो फेस्टिवल है, मैंने क्या पूछा यहाँ पे, रिसेंटली, रिसेंटली ये आपका सेलिब्रेट किया गया है त्रिपुरा में। और एक बात और, त्रिपुरा में ये पहली बार सेलिब्रेट किया गया है, ठीक है ना। फर्स्ट टाइम है कि इस फेस्टिवल को त्रिपुरा में सेलिब्रेट किया गया है। इसको गलत करके मत आ जाना। नागालैंड में ये आपका सेलिब्रेट होता है, लेकिन इस बार ये सबसे पहली बार हुआ है त्रिपुरा में, ठीक है, रिसेंटली, ये ध्यान रखो, रिसेंटली की बात हो रही है। अगले क्वेश्चन पे आओ, ये देखो क्लियर हो गया ना सबको, अब कुछ डाउट तो नहीं है इसके रिगार्डिंग, गलत गलत करके मत आना, ठीक है। ये देखो, government is to rename National Institute of Financial Management, यानी कि जो आपका एन आई एफ एम है वो किसके नाम पर आपका रीनेम किया गया है? सुषमा स्वराज, अरुण जेटली, नरेंद्र मोदी, शीला दीक्षित। बफी का आंसर आया है बी, अरुण जेटली, ठीक है। तो आ, वरुण का आंसर क्या आ रहा है ये? आ, अरुण जेटली, रमेश बैश, रमेश बैश कौन है भाई? चलिए खैर, अरुण जेटली आपका जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अरुण जेटली के नाम पर क्या किया जा रहा है, जो आपका एन आई एफ एम है फरीदाबाद वाला, उसका नाम चेंज करके Arun Jaitley National Institute of Financial Management कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अरुण जेटली यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला question. Ajay Warrior, a joint military exercise is to be conducted between India and which country? Ajay Warrior कौन सी दो कंट्रीज के बीच में? बफी का आंसर आया है अरुण, और शशांक का आंसर आ गया अरुण, वेरी गुड। देखो आपको आ गया यहाँ पे चीज़ों को करना, ठीक है। अजय वॉरियर आपका एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, ये कौन इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में आपका कंडक्ट करी जाएगी? Japan, UK, France, South Korea, पता होना चाहिए तो।
बफी का आंसर आ गया है यूके, ठीक है, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यूके हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं स्पेसिफिक डेट्स पे जाता हूँ तो आपका थर्टीन्थ ऑफ फेब से कुछ ये स्टार्ट हुआ था, बाकी शायद एक थर्टीन डेज़ की आपकी एक्सरसाइज होती है। खैर यहाँ पर आपका यूके जो है राइट आंसर हो जाएगा, क्लियर है। अच्छा ये हुआ कहाँ पे, एक बात और, ये हुआ कहाँ पे, आपका कंडक्ट कौन से प्लेस पर हुआ है ये और बताओ। अभिषेक का आंसर यूके आ गया, वेरी गुड। ये और बताओ मुझे कौन से प्लेस पर ये आपका कंडक्ट हुआ है, जल्दी जल्दी बोलो भाई, किसी का आंसर नहीं आ रहा भाई। ये आपका कंडक्ट हुआ है यूके में, ठीक है ना, जो आपका यूनाइटेड किंगडम्स है वहीं पर, आ, यहाँ हुआ था, यहाँ हुआ था, कहाँ हुआ था, देखो ये आपका यूके है जो वहाँ पर कंडक्ट हुआ था। और अगर मैं इसमें बात करूँ तो सेलिसबरी प्लेन्स में, ठीक है, हाँ वेरी गुड, शाबाश, अभिषेक का आंसर बिल्कुल करेक्ट आया है। तो सेलिसबरी प्लेन्स में जो है ये आपका कंडक्ट हुआ था, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा आपके सामने अगला question, who won the national snooker championship? National snooker championship किसने जीती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बताओ फटाफट से। चलो चलो भाई फटाफट से बताओ, किसी का आंसर नहीं आ रहा अभी तक। और अच्छा ये भी बताना, ये जो आपकी चैंपियनशिप है ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज करी गई थी, प्लेस भी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट ही है। वरुण का आंसर आया है डी, बफी का आंसर आया है डी, पंकज आडवाणी पे सब लोग आ रहे हैं लेकिन पंकज आडवाणी यहाँ पर राइट आंसर नहीं है, इसलिए इनका नाम यहाँ पर डाला गया है ताकि आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, है ना, कंफ्यूज नहीं होना है। अभिषेक का आंसर आया है आदित्य मेहता, वेरी गुड। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आदित्य मेहता। आदित्य मेहता ने नेशनल स्नूकर चैंपियनशिप को जीता है। और ये जो है ये कौन सी आपके कहाँ पर ये कंडक्ट हुआ था, तो ये आपका हुआ था पुणे में, ठीक है ना, पुणे महाराष्ट्र में। अ, शशांक सिंह सर कब तक चलेगा? जब तक मन लगेगा, ठीक है ना। चलो खैर, अरे मुझे आज आपको कम से कम हंड्रेड क्वेश्चंस कराने थे, लेकिन ये स्पीड रही ना तो पता नहीं कब तक ही हो पाएंगे, इतने सारे क्वेश्चंस कराने हैं। लेकिन देखो यहाँ पे बिम्स्टेक कॉन्फ्रेंस है जो आपकी कॉम्बैटिंग ड्रग ट्रैफिकिंग पे, वो कौन सी सिटी में ऑर्गेनाइज करी गई है, और बिम्स्टेक का फुल फॉर्म भी बताना मुझे यहाँ पे, ठीक है। चलो फटाफट से बताओ बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा। एटलीस्ट, अ, वन ए एम तक तो हम इसको करेंगे, ठीक है ना। इसके बाद मैं आपके थोड़े बहुत डाउट्स लूँगा और फिर हम इसको क्लास को बंद करेंगे, ठीक है ना, परेशान मत हो। ये बताओ बिम्स्टेक का थोड़ा फटाफट बोलो यार, क्या कर रहे हो आप लोग। अम, तो देखो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जो बिम्स्टेक की कॉन्फ्रेंस है कॉम्बैटिंग ड्रग ट्रैफिकिंग पर, ये आपकी न्यू दिल्ली में होगी, ठीक है ना। कहाँ पर होगी ये कॉन्फ्रेंस? आपकी न्यू दिल्ली में होगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। और अगर मैं आपसे बात करूँ कि किसने इस लॉन्च कराया, तो आपके अमित शाह जो हैं, अमित शाह कौन है हमारे? हाँ भाई, होम मिनिस्ट्री के, आ, एशिया का है बिम्स्टेक, एशिया का है बिम्स्टेक। अरे बिम्स्टेक में कंट्रीज़ का ग्रुप है ये एक, 2018 में तो काठमांडू में हुई थी शायद, हाँ 2018 में हुई थी। ये वाला देखो भाई, ये आपका न्यू दिल्ली में हुआ है। और हाँ ये ध्यान रखना, इसका जो, अ, आपका जो टॉपिक है ना, जो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट है वो क्या है, कॉम्बैटिंग ड्रग ट्रैफिकिंग, ठीक है ना। और ये अमित शाह ने जो है लॉन्च करा है और ये न्यू दिल्ली में हुआ है, एक बात हो गई है। और ये ऑर्गेनाइज किसके द्वारा किया गया था, तो एनसीबी के द्वारा। एनसीबी पता है ना सबको, आजकल एनसीबी रिया केस में तो आपने सुन रखा होगा, सबने सुना होगा। एनसीबी का फुल फॉर्म बता दो यहाँ पे, ठीक है। और हाँ यहाँ पर बिम्स्टेक का फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो इसको याद कर लेना बहुत अच्छे से, आता है क्वेश्चन यहाँ से, ठीक है ना। When sir now, अरे ये आपका फेब्रवरी में हुआ था, ठीक है, फेब्रवरी की बात हो रही है। और अगर मैं स्पेसिफिक बात करूँ तो थर्टीन फेब की बात हो रही है, ठीक है ना। थर्टीन फेब को ये आपका कंडक्ट हुआ था। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation, very good, शाबाश। मतलब आदित्य, अभिषेक नागर का आंसर बहुत ही बढ़िया आया है। Bay of Bengal infrastructure multi sector technical economic centre corporation centre, ठीक है। वरुण का आंसर भी बिल्कुल करेक्ट आ गया, वेरी गुड यार, शाबाश। देखो अब बिम्स्टेक की जो कंट्रीज है ना, कौन कौन सी कंट्रीज इसके पार्टनर्स हैं, तो इसका भी आप एक बार जो है नाम लिख लेना। इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, इसके नाम एक बार नोट डाउन कर लो कौन कौन से हैं। बांग्लादेश हो गया आपका, ठीक है, बांग्लादेश हो गया, फिर आपका म्यांमार हो गया, ठीक है, म्यांमार हो गया। नागर गूगल कर रहा है सर, अरे ऐसा नहीं है, हो सकता है कि आता भी हो, ठीक है, कोई नहीं। ये देखो म्यांमार हो गया, भूटान हो गया, ये आप नोट डाउन करते जाओ, ठीक है। भूटान हो जाएगा, और फिर आपका नेपाल हो जाएगा, और फिर आपका थाईलैंड हो जाएगा, और श्रीलंका हो जाएगा, ठीक है। थाईलैंड हो गया और श्रीलंका, ये जो कंट्रीज हैं इसकी पार्ट, इसके पार्ट हैं, ठीक है ना। बंगाल, बंगाल क्या है भाई, देखो इसको याद रखना, ठीक है, बांग्लादेश है ये, बंगाल नहीं है, ठीक है। बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, भूटान हो गया, नेपाल, थाईलैंड एंड श्रीलंका। मेरी आवाज़ बिल्कुल ध्यान से सुन लो, ठीक है, ये याद होना चाहिए। बिम्स्टेक के ये आपके, अ, पार्टनर कंट्रीज हैं, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पे आता हूँ। रात एक बजे गूगल करके वही, चलो कोई बात नहीं, आपस में लड़ाई मत करो, अ, कुछ को आता है कुछ को नहीं आता, that's okay, ठीक है, हमें सीखना है यहाँ पे। देखो ये आपका अगेन सेम क्वेश्चन आ गया, ये तो हमने कर ही लिया है। अगला क्वेश्चन देखो, which edition of academy awards were held recently. अब हम ऑस्कर्स की बात करने वाले हैं, ठीक है ना। अगले दो तीन क्वेश्चन में हम यहाँ पर ऑस्कर की बात करेंगे, ठीक है ना। फटाफट से आंसर देना शुरू करो। इंडिया नहीं है ना, आ, इंडिया, इंडिया इसमें जो है पार्टनरशिप नहीं है, लेकिन ये इसमें, आ, मतलब इंडिया भी है, ठीक है ना, ये कंट्रीज भी हैं, इंडिया तो है ही सी, ठीक है ना। मैंने सोचा आप लोग ये थोड़ा सा, आ, अंडरस्टूड कर लोगे, ठीक है। चलो खैर, नेशनल अकादमी अवार्ड का कौन सा एडिशन जो है रिसेंटली आपका हेल्ड हुआ है, फटाफट से बताओ। हम्म, अरे आपस में बातें मत करो। अ, वरुण का आंसर आया है 92, ठीक है, और कर रहा हूँ, ठीक है, चलो खैर कोई नहीं। इसका आंसर बताओ, 90, 91, 92, 93 क्या होगा? वरुण का तो 92 जो है आ गया है, और चलो खैर, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 90 सेकेंड ही हो जाएगा। और अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है ना। चलो खैर, अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर जो आपके मेन क्वेश्चंस बनने हैं ऑस्कर से, उसकी हम यहाँ पर बात करेंगे। अच्छा न, ये पता है ना सबको, जो एकेडमी अवार्ड्स होते हैं उनको ही ऑस्कर बोल रहे होते हैं, यहाँ पर कंफ्यूज मत हो जाना। जो एकेडमी अवार्ड्स होते हैं उनको ही हम क्या बोलते हैं, ऑस्कर्स बोलते हैं, ठीक है। दोनों का एक ही मतलब ऑस्कर्स इसको ही रिफर करता है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। सर जी मैथ का रखिए ऐसे प्लीज़। हाँ मैथ का रखेंगे, don't worry, math के लिए कुछ प्लान कर रहा हूँ मैं, ठीक है। लेकिन कल तो आपकी प्रीवियस ईयर वाली क्लास आएगी मैथ्स की, ठीक है ना, याद रखना फाइव पी एम को, तो फाइव पी एम को ज्वाइन करना मत भूलना, ठीक है। तो ये बताओ यहाँ पर आपका क्वेश्चन क्या है, who won the best actress award. Best actress award यहाँ पर किसको मिला है, और ये भी बताना कौन सी मूवी के लिए मिला है, फटाफट से बताओ, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका। बफी का आंसर आया है रेनी जेलवेगर, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा रेनी जेलवेगर आपका करेक्ट आंसर हो गया। और कौन सी मूवी के लिए मिला है इनको, कौन सी मूवी के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है, ये भी बता दो, जल्दी जल्दी से करो, ठीक है, चलो जल्दी से बताओ। अम, चलो खैर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, जूडी हो जाएगा, ठीक है ना। तो रेने जेलवेगर ने कौन सी मूवी है इनकी, जूडी, जूडी मूवी के लिए इनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं, और ये एक बायोग्राफी है, ठीक है, जूडी मूवी क्या है, एक बायोग्राफी थी। सर प्रोवाइड पीडीएफ, हाँ अभी आपको, अब मैं अभी के अभी जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड करवा दूँगा, ठीक है, टेलीग्राम चैनल पे। चलो खैर, ये बताओ, ये क्लास खत्म होने के बाद है ना, अभी के अभी नहीं, क्लास के बाद। Which film won the best cinematography award at the recently held Academy Awards? कौन सी मूवी को बेस्ट सिनेमेटोग्राफी अवार्ड मिला है जो आपकी रिसेंटली ऑस्कर्स हुए हैं उसमें? बोलते बोलते मेरा गला दर्द होने लगा है, बताओ भाई फटाफट से। <coughs> थोड़ी सी तबीयत ठीक फील नहीं हो रही है, जल्दी जल्दी आंसर दो। जोकर, पैरासाइट, 1917 या once upon a time in Hollywood. और उनका आंसर आया है ए, जोकर। अरे जोकर मूवी की सिनेमेटोग्राफी, ये देखो यहाँ पर आपसे बात किसकी की जा रही है, सिनेमेटोग्राफी, यानी कि जो सिनेमेटोग्राफी है वो कौन सी मूवी की अच्छी थी। जोकर आंसर नहीं होगा, ना ही पैरासाइट होगा। चलो अब बताओ, सिनेमेटोग्राफी का मतलब क्या होता है, जो आपकी विजुअल इफेक्ट्स हैं या फिर आपको जो देखने का एक्सपीरियंस होता है ना, जो साउंड आ रहा होता है वो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा औसम हो, है ना, वो होती है आपकी सिनेमेटोग्राफी। चलिए, किसी ने आंसर दिया नहीं अभी तक, और वरुण का आंसर आ गया है सी। चलो खैर वेरी गुड, यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है ना। 1917 को बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है, और ये जो है आपकी मूवी बेस है वर्ल्ड वॉर वन पे, ठीक है ना। अगर आपसे पूछ लिया जाता है तो ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट पर ये मूवी जो है बेस्ड है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो।
Which who won the best actor award for the recently held Academy Awards? किसको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है आपके अभी ऑस्कर्स में? सर जीएस नहीं याद होता, अब तो डर लग रहा है ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो किस बुक से पढ़ लूँ, इतना दिल टूट गया। अरे कोई बात नहीं, ऐसे आपके पाँच छः क्वेश्चन आएंगे, बट कोई नहीं, इसको ये बेसिक सी बातें हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही करा रहा हूँ जो आने के चांसेस हैं, और ये क्वेश्चंस कर लो, ठीक है ना। तो कुछ क्वेश्चंस हो सकता है यहाँ से आपके डिट्टो आ जाए, ठीक है। बफी का आंसर आया है Joaquin Phoenix, one of the best actors, लेकिन इसका राइट आंसर क्या होगा और लोग बताएं भाई। तो आपका जोकिन फिनिक्स जो है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। और कौन सी मूवी के लिए मिला है सबको पता ही होगा, जोकर के लिए इनको मिला होगा, ठीक है ना। कौन सी मूवी है इनकी? जोकर। अभिषेक नागर का आंसर ए आ रहा है। अरे लियोनार्डो डिकैप्रियो को नहीं मिला है, ठीक है। आ, चलो खैर अगले क्वेश्चन पे आऊँ क्या। इनका नॉमिनेशन हुआ था लियोनार्डो डी कैप्रियो का, ठीक है ना, बट इन्हें अवार्ड मिला नहीं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये रहा आपके सामने, who won the best supporting actress award in the recently held Oscars? किसको यहाँ पर बेस्ट जो सपोर्टिंग एक्ट्रेस होती है उसका अवार्ड मिला है? <coughs> वरुण का आंसर आया है जोकर, वेरी गुड। चलो ये पिछले वाले क्वेश्चन का आंसर है, यहाँ पर इसका आंसर दो। सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसको मिला है? बफी का आंसर आया है don't know. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता है क्यों है, बताता हूँ अभी आप लोगों को। देखो इन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है आपका, आ, किसको मिला था ये? लॉरा डर्न को, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी में लॉरा डर्न जो है इनको अवार्ड मिला है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है इसमें, सर सुबह जितना जल्दी मैं जा रहा हूँ तो मैं वाले में आऊँगा। हाँ ओके डियर, ठीक है, चलो कोई नहीं, बाय बाय। लॉरा डर्न जो है इनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है जो आपकी रिसेंटली ऑस्कर्स हुए हैं, ठीक है। अब कौन सी मूवी के लिए मिला है इनको? मैरिज स्टोरी के लिए। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है आपके लिए, ठीक है ना। मैरिज स्टोरी जो मूवी है इसके लिए मिला है। और ये जो मैरिज स्टोरी मूवी है ना, ये ऐसी पहली मूवी है जो एक ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे आई है, ठीक है ना। जो ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म आपका नेटफ्लिक्स है, आपको पता होगा ये मूवी आपकी नेटफ्लिक्स पे लॉन्च हुई है, ठीक है, नेटफ्लिक्स पे आई है और ये पहली मूवी बन गई है जो किसी ऑनलाइन स्ट्रीमिंग सर्विस पे आई है और उसको ऑस्कर मिला है, ठीक है ना। तो ये बात आप ध्यान रखना, ऐसी ये पहली एक्टर बनी है जिनको किसी ऑनलाइन स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे मूवी देने के लिए अवार्ड मिला हो, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ना। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये रहा आपके सामने अगला question, which film won the best picture award? Best picture award किसको मिला? ये क्वेश्चन तो पक्का आना है, आ, पक्का आए या ना आए, लेकिन आपको पता तो एटलीस्ट होना ही चाहिए। बताओ भाई, इसके बारे में हमने अभी ऑलरेडी ऊपर वाले कुछ क्वेश्चंस में बात करी है। ये जो मूवी को अवार्ड मिला है, Joker, Parasite, 1917, Once Upon a Time in Hollywood, चारों के चारों नॉमिनेशंस में गए थे, तो अवार्ड किसको मिला है? बफी का आंसर आया है ए जोकर। जोकर आपका राइट आंसर नहीं है। मैंने बोला ऊपर बात करिए, इसका मतलब जस्ट ऊपर वाले क्वेश्चन में थोड़ी बात करिए, और भी ऊपर बात करिए।
चलो बताओ भाई इसका राइट आंसर क्या होगा। वरुण का आंसर आया है 1917, 1917 भी नहीं, हमने और भी इसके और भी पहले इसके बारे में बात करी थी। अम, किसी का आंसर करेक्ट नहीं आया है। चलिए खैर, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पैरासाइट। ये इसको पैरासाइट को बाफ्टा में भी मिला है, ठीक है ना। अरे नहीं, once upon a time in Hollywood भी नहीं है, क्या कर रहे हो आप लोग, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? पैरासाइट। और पैरासाइट को बाफ्टा अवार्ड भी मिला, अभी मैं, अभी मैंने आपको बताया था ना ऊपर, बाफ्टा अवार्ड मिला है पैरासाइट को नॉन इंग्लिश फिल्म में, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना, बाफ्टा में नॉन, नॉन इंग्लिश में, ठीक है ना, इंग्लिश में जो लैंग्वेज है, नॉन इंग्लिश मूवी में इसको बाफ्टा अवार्ड भी मिला है और इसको बेस्ट पिक्चर का अवार्ड भी मिला है ऑस्कर में, ठीक है। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, who won the best supporting actor award at recently held Academy Awards. किसको यहाँ पर बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है? फटाफट से क्वेश्चंस बताओ, इसके आंसर बताओ और फिर मैं सेशन को एंड करता हूँ, ठीक है ना। ये जैसे ही अपने आज ऑस्कर्स वाले कंप्लीट कर लेते हैं, फिर मैं आपको बफी का आंसर आ गया सी, ब्रैड पिट, ठीक है। कौन सी मूवी के लिए, कौन सी मूवी के लिए मिला है ये वाला अवार्ड बताएँ जरा। अच्छा, पैरासाइट मूवी के बारे में आपको पता है क्या, ये कौन सी, अ, कौन से कंट्री की है? हाँ भाई, इंपॉर्टेंट है ये बात, आ सकता है ये क्वेश्चन। अ, तो पैरासाइट मूवी ना साउथ कोरिया की है, चाइना की नहीं है। नहीं तो कुछ लोग ना यहाँ पे चाइना करके आएँगे, मुझे पक्का भरोसा है। साउथ कोरिया की है पैरासाइट, ठीक है। पैरासाइट मूवी कहाँ की है? साउथ कोरिया की है, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। चलो खैर इस क्वेश्चन की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ब्रैड पिट। और इनको कौन सी मूवी के लिए मिला है? तो इनको मिला है आपका once upon a time in Hollywood movie के लिए, ठीक है ना। Once upon a time in Hollywood के लिए, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गया भाई सभी को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपके सामने अगला question. Which movie, which film has won the best animated feature film award at the recently held Academy Awards. कौन सी आपकी एनिमेटेड मूवी है जिसको यहाँ पर आपका अवार्ड मिला है, कौन सा? अकेडमी अवार्ड्स बेस्ट पिक्चर का, बताओ भी। Toy Story 4, the Lion King, Small Fry and Cars 3। Small Fry तो मूवी मैंने देखी नहीं है, बताओ जरा यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा। डोंट नो सर, कोई बात नहीं, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका टॉय स्टोरी 4, ठीक है। और जो इससे पहले टॉय स्टोरी 3 आई थी ना, उसको भी अका-, जो आपका ऑस्कर है वो मिला हुआ है, ठीक है ना। टॉय स्टोरी 3 को भी ऑस्कर्स मिले हैं, ठीक है। चलिए खैर अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। और कोई समस्या, किसी को कोई डाउट हो, ठीक है। अच्छा, टॉय स्टोरी 3 को कौन सा वाला मिला था? 2001 का जो है ऑस्कर इसको मिला हुआ है। 2001 का टॉय 3 को ऑस्कर्स यहाँ पर मिले हुए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और फिर हम इस सेशन को जो है एंड करेंगे। आ, बताओ भाई किसको, अच्छा चलो अब ऑस्कर तक ही रहने देते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन हम नेक्स्ट वाली क्लास में करेंगे, कल वाली में। I hope कि आपको आज के सेशन की सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी एंड काफ़ी सारे बच्चे सोने भी चले गए हैं। चलो खैर कोई बात नहीं, ये पर सेशन को एंड करेंगे और कुछ डाउट है तो अपना डाउट पूछ लो और फिर मैं इसको ख़त्म करता हूँ, ठीक है।
चलो खैर, और कोई समस्या हो आपकी, परेशानी हो, दिक्कत हो, बताएँ, ठीक है। How can I contact you? आप टेलीग्राम पे मैसेज कर दो, ठीक है, मैं देखता हूँ, ठीक है। हो सकता है आपको रिप्लाई देने में डिले हो जाए थोड़ा सा, आ, कोई बात नहीं, बट आपको आ, जो है रिप्लाई मिल जाएगा, don't worry about that, ठीक है। और बताइए, और कुछ डाउट हो आपका यहाँ पर ग्रुप में आप एक बार मैसेज कर देना, तो वहाँ से भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अम, और कोई भाई यहाँ पे किसी का कोई डाउट हो तो बताओ रिगार्डिंग एनीथिंग, आपको समझ नहीं आ रहा, सी एच एस एल में कोई दिक्कत हो रही है, कुछ मोटिवेशन वगैरह, एनीथिंग? ओके, नो डाउट है। चलिए फिर, Shubhajit Bhattacharya, safe raw score for SSC CHSL 2019। Okay, आ, आप 160 प्लस तो एक्सपेक्ट कर ही सकते हो, ठीक है। 160 प्लस तो मतलब ये तब है कि आपके पास ये मिनिमम है, ठीक है ना, लेकिन आपका एटलीस्ट 170 के ऊपर ही आना चाहिए। How many C A required sir? C A कितने मंथ का ये पूछ रहे हो आप? तो मंथ का तो आपका ऐसा समझ लो कि ये आपका अक्टूबर से लेकर के जुलाई तक का आपको करना है, लेकिन आपको बहुत अच्छे से, अगर मैं बोलूँ बहुत अच्छे से आपको डीपली कितना पढ़ना है, तो डीपली आपको नवंबर का पढ़ना है, दिसंबर का पढ़ना है, जैन का और फेब का, ठीक है। ये 4 मंथ आपको बहुत अच्छे से करने हैं, बाकी आपको ये रफली रफली देख लेना। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके लिए मैं आपको एक अलग से क्लास ले भी लूँगा। एशियन गेम्स के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आए हैं, ठीक है ना। एशियन गेम्स और ये गेम्स आपके 2018 में हुए हैं, एशियन गेम्स 2018, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी देखने को मिले हैं। तो भैया इस बार पेपर पोस्टपोन्ड होने के कितने चांसेस हैं? अरे भाई कोई चांस नहीं है, एग्जाम टाइम पर ही होगा, ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर से। देखा नहीं आपने, आज अगेन आपका कैलेंडर आया है, उसमें भी लिखा हुआ है, ठीक है। अब नहीं होगा पोस्टपोन वगैरह, ठीक है, सब कुछ बिल्कुल प्रिपेयर करके रखो, अब 20 डेज ही बचे हैं। चलो और बताओ, how can I increase my mock test marks, explain in English. Okay, आप एक काम करो, आप अपना एनालिसिस देखो, मॉक टेस्ट के बारे में आपको ऐसे नहीं बता सकता जब तक मैं आपका एनालिसिस नहीं देखूंगा, है ना, क्योंकि एनालिसिस में आपका देख पाऊंगा आपको कहाँ मार्क्स नहीं आ रहे हैं, कहाँ पर आपको इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है, कैसे आप इंक्रीज़ कर सकते हो। तो आप एक काम करना, टेलीग्राम पे आप अपने एनालिसिस का जो पिक होती है, आप कौन से आ, कोई भी साइट पर दो, आपको एनालिसिस आता होगा, ठीक है ना, डिटेल्ड एनालिसिस आता है, आप उसकी पिक्स जो है मुझे उसका स्क्रीनशॉट भेज देना, ठीक है, और या फिर आपका एनालिसिस का डिटेल्ड एनालिसिस आप पीडीएफ वगैरह हो कुछ वो भी भेज देना, ठीक है, तो वो मैं आपका जो है वहाँ पर आपको समझा दूंगा, ठीक है, कैसे आपको वहाँ पर अपना इंक्रीज़ करना है मार्क्स वगैरह। भैया मैथ वीक है, कुछ कुछ सजेशन दे सकते हो? Okay, I can't understand anything sir, online test mark. Okay, do a thing, let me message your, uh, mock test analysis on Telegram, okay? Your detailed analysis, okay? Send that to me on Telegram channel and, uh, I will look into it, all right? Because I can't uh, suggest you anything without seeing your analysis, analysis etc. All right? Uh, आशीष का है मैथ में, देखो मैथ में क्या करना है आपको, सबसे पहले, uh, मैथ की आप स्ट्रेटजी को देखो, उसके अकॉर्डिंगली आप अपने टॉपिक्स को एक बार तैयार करो, ठीक है ना। एक बार आप स्ट्रेटजी देखो सबसे पहले, ठीक है। स्ट्रेटजी वाली वीडियो मिलेगी आपको, बेस्ट स्ट्रेटजी करके एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पर जाकर के आपको मिल जाएगी, तो उसको जाकर के देख लेना। Sir online mock test are tough, अरे, अ, टफ तो नहीं है, आप कौन से साइट की बात कर रहे हो? What is your personal Telegram ID? आप वहाँ पर, अ, मैं जहाँ पर आपको मैसेज करता हूँ ना ग्रुप में, वहीं पर आप कांटेक्ट कर सकते हो मुझे, या फिर आप एक बार ग्रुप में मैसेज कर दो, मैं आपसे कांटेक्ट करता हूँ या, अ, ठीक है ना। ग्रेड अप, हाँ ग्रेड अप के टफ नहीं है, ठीक है, नॉर्मली है, वो मॉडरेट लेवल ही है, ठीक है ना, टफ वगैरह नहीं है उसमें कुछ भी। कौन से सेक्शन की बात कर रहे हो आप पर्टिकुलर, आपको कौन सा सेक्शन यहाँ पर टफ लग रहा होता है? um, आप एक बार ग्रुप पे हाई मैसेज करो, I will contact you there, ठीक है ना। और, और कुछ बताओ भाई, और कुछ दिक्कत है क्या? Maths and GA, maths and GA tough लगता है, ठीक है। मैथ्स में तो आप एक काम करो सबसे पहले, अ, sir come in Telegram Anna, okay, I will be there after class. भैया करंट अफेयर्स कहाँ से पढ़ना चाहिए जो कि स्कोर वेल कर सकूँ, ठीक है। करंट अफेयर आप देखो, करंट अफेयर के लिए आपको सबसे पहले तो ये जो क्वेश्चन हैं एक बार वो कर लेना, ठीक है, मैं करा ही रहा हूँ तो ये एडवांटेज आपके पास है ही सही, लेकिन इसके अलावा आपको कोई भी आप साइट के ना एक मंथली मैगजीन आती है, ठीक है ना, मंथली मैगजीन या फिर आपकी पीडीएफ आ रही होती है, उस पीडीएफ को आप रिफर करो, उससे पूरा पढ़ डालो एक बार आपको। अब अगर आप मेरी क्लास देख रहे हो कंटिन्यूसली तो आपको एक आइडिया हो गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है ना। इसके अलावा आपको क्या करना है, सीजीएल वाले पेपर के सारे क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से ऑब्जर्व करना है, ठीक है ना। उसमें आपको आइडिया पता चलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपके बने रहे हैं। तो आप जब भी वो अपनी पीडीएफ वगैरह जो भी किसी भी आप वेबसाइट की उठा लेना, चाहे कोई भी वेबसाइट आप उठा लो, तो उसमें से आप जब क्वेश्चंस को अटैम्प्ट करोगे ना, तो वहाँ से आपको अपने आप आइडिया लग जाएगा कि मुझे यही क्वेश्चंस पढ़ने हैं, बाकी मुझे छोड़ देना है, ठीक है ना। तो और कुछ बताओ भाई, और किसी का कोई डाउट हो? और मैथ्स का बात ऐसी है Shubhajit sir, are all questions coming in order, I mean sectional question part, I didn't get you dear. एक बार आप मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन करें आप क्या पूछना चाह रहे हो, ठीक है। uh, सीजीएल के कहाँ से मिलेंगे? सीजीएल के प्रीवियस ईयर पेपर वो आप कहीं से भी डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको मैं प्रोवाइड करवा देता हूँ, ठीक है ना। आज या फिर कल मॉर्निंग तक प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है, सारे के सारे 18 शिफ्ट के। और बताओ, नाइस सेशन है, okay, thank you so much. जिन लोगों को समझ में आ गया है, क्लास वगैरह हो गई है, कुछ डाउट नहीं है तो वो लोग अब जा सकते हैं, ठीक है ना। बाकी कुछ डाउट्स हैं तो वहाँ पर यहाँ पे आप पूछ लो, और फिर मैं अगले 2-3 मिनट में सेशन को एंड करता हूँ, ठीक है।
चलो भाई, आ, कट ऑफ कितना तक जाएगा? कट ऑफ तो ऐसा है कि आपका 145 तक तो एक्सपेक्ट आप कर ही सकते हो, ठीक है। आई मीन 25 क्वेश्चन रीजनिंग। अच्छा, ऑर्डर क्या होने चाहिए अटैम्प्ट करने का? देखो ऑर्डर सबसे बढ़िया मैं आपको बता ही देता हूँ एक बार, बड़े ध्यान से सुनना। आपके पास में जो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने का ऑर्डर होना चाहिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप करो इंग्लिश को, ठीक है ना। इंग्लिश को करो और इंग्लिश को आपको कम से कम ट्वेल्व मिनट्स में आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है, ठीक है ना। स्टार्टिंग के ट्वेल्व मिनट्स में आपने इंग्लिश को कंप्लीट कर लिया। इसके बाद में आपको क्या करना है, इंग्लिश के बाद में आप उठाओ जीके को। जीके में आपको जो आता है वो आ जाएगा, नहीं आता है वो तो नहीं आएगा, ठीक है ना। इसमें कोई सोचने वाली बात है नहीं। तो आपको क्या करना है, ये आपके अगले टेन मिनट में हो जाने चाहिए, ठीक है ना। तो ये ट्वेंटी टू मिनट में आपका इतना, ये जो लैंग्वेज वाला सेक्शन है ना, इसमें बस आपको पढ़ना है, कुछ आपको यहाँ पर सॉल्व नहीं करना है, ठीक है ना, कि आपको पेपर पे कुछ सॉल्व करना पड़े। तो बस यहाँ पर आपका ये ट्वेंटी टू मिनट में कहानी खत्म हो जाएगी। फिर आपको क्या करना है, रीजनिंग का सेक्शन उठाना है, ठीक है ना। रीजनिंग सेक्शन में आपको जो आराम आराम से क्वेश्चंस आते जा रहे हैं उनको सॉल्व कर लेना। इससे क्या होगा, आपका माइंड जो है वो वार्म अप हो जाएगा, ठीक है ना। क्या होगा, माइंड आपका वार्म अप हो जाएगा। और फिर जब आप एक तरीके से ये आपका कहीं ना कहीं सॉल्व भी करना पड़ेगा हमें, ठीक है ना। तो जब अपना माइंड वार्म अप हो जाता है तो फिर हम जब मैथ सेक्शन को उठाते हैं तो उसमें थोड़ी सी माइंड की जो कैपेबिलिटी है वो थोड़ा अच्छे से हम उसको सॉल्व कर पाते हैं, है ना। तो फिर आप सबसे लास्ट में ये फिक्स रख लो कि आपको मैथ्स में ट्वेंटी फाइव मिनट से लेकर के थर्टी मिनट्स तो यहाँ पर देने ही देने हैं, ठीक है ना। तो अब आपको इस तरीके से मैनेज करना पड़ेगा। अब ये आपका वरी करेगा आप रीजनिंग पे कितना टाइम देते हो। रीजनिंग आपको कम से कम टेन टू फिफ्टीन मिनट्स में निपटानी पड़ेगी, ठीक है, कैसे भी कैसे भी निपटानी ही पड़ेगी। और आप चाहो तो बाकी का टाइम इंग्लिश में मैनेज कर सकते हो, ठीक है ना। इंग्लिश आई डोंट थिंक कि आपको एट मिनट से ज़्यादा लगना चाहिए। और जीके में जो आइडियल टाइम होता है वो आपका भी आठ मिनट होता है, ठीक है। दस मिनट आपका बहुत ही ज़्यादा हो गया। तो इस तरीके से आप करो, सबसे पहले करो आप क्या, इंग्लिश, फिर जीके, फिर रीजनिंग और फिर मैथ, ठीक है। और फिर बाकी आप लास्ट के टेन मिनट ऐसे दो जिसमें कि आप सारी की सारी चीज़ों को रिवाइज कर सको, है ना। भैया लूसेंट में से how many marks increase in C S L normalisation, अब वो तो डिपेंड करता है कैसा क्वेश्चन, कैसी शिफ्ट आ गई है ना। अब कुछ उसमें आपका बताया नहीं जा सकता। वैसे अगर आप सी जी एल को देखोगे तो उसमें थर्टी फाइव मार्क्स भी आपके इंक्रीज हुए हैं, है ना, जो आपकी टफेस्ट शिफ्ट थी, जो फोर्थ मार्च शिफ्ट हुए है ना, इसमें थर्टी फाइव मार्क्स भी आपके इंक्रीज हुए हैं कुछ बच्चों के। लूसेंट में से कौन सा टॉपिक मेन है? लूसेंट में से आप सबसे पहले ना आ, ये स्टार्टिंग का सब सामान छोड़ो और जाके पीछे जो आपको स्टैटिक जी के दी गई है वो पढ़ो, ठीक है ना, सबसे लास्ट में। इसके अलावा आप हिस्ट्री पढ़ लो, ठीक है, हिस्ट्री बढ़िया है, लूसेंट ये हिस्ट्री में से आप मेडेवल हिस्ट्री पढ़ लो, आजकल वही ज़्यादा आ रही है, ठीक है ना। मुगल काल हो गया, ये सारी की सारी चीज़ें। Disappointed after seeing SSC schedule, क्यों भाई, क्यों डिसअपॉइंटमेंट है? कोई नहीं, अब जो भी है हमें। Does marks decrease in normalisation? हाँ, डिक्रीज, डिक्रीज ना बहुत ही ज़्यादा कम करते हैं, ठीक है ना। लेट्स से किसी के एक दो मार्क्स कम हो जाएं, बाकी इस पे ध्यान मत दो, ठीक है ना। डिक्रीज नहीं होते, नॉर्मली नहीं होते, बहुत ही कम लोगों के होते हैं, लेट्स से फाइव परसेंट के हो जाएं, ठीक है ना, ज़्यादा लोगों के डिक्रीज नहीं होते, ठीक है।
ठीक है भाई, अम, और कोई बातचीत कल करें फिर, बाकी की बातचीत है हम ही। <coughs> सॉरी, मेरा सैम्पल पेपर में 130 आ रहा है, एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए तो एक्सेप्शन क्या है ये, एक्सपेक्शन, अरे ये एक्सपेक्टेशन क्या लिखना चाह रहे हो आप, आ, रखनी चाहिए तो क्लियर हो जाएगा। अच्छा हाँ ठीक है, आप 130 ऐसे थोड़ा सा और बढ़ाओ, 150 तक लेके जाओ, ठीक है, 150 तक लेके जाओ, थोड़ा अच्छा करो और हम्म, बढ़िया ही हो जाएगा सब, ठीक है। और बताओ, ठीक है ना, फिर सेशन को यहीं पर एंड कर दूं? अ, बाकी का आपको कुछ डाउट होता है, अपना डाउट आप कमेंट सेक्शन में छोड़ देना, ठीक है, वहाँ पर मैं आपका डील कर लूँगा। ऑल राइट, तो thank you so much, God bless you all, take care, bye bye, good night, और सभी लोग अच्छे से हो जाओ अब, ठीक है ना। चलो खैर, बाय बाय।